हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक. आज सुबह में हम लोगों ने जो वीडियो रिलीज़ करी थी इसका पहला पार्ट था वो। इसमें हमने लगभग bihar बजट जो था 2021-22 वहाँ तक कंप्लीट किया था। हम लोग अभी जो डिस्कस कर रहे हैं, मैं फिर से बता दूँ, वो bihar Current Affairs जो Speedy बुक से कर रहे हैं, वार्षिकांक है। bihar में जो भी हैपनिंग हुआ है लास्ट वन ईयर में वो इसमें कवर हुआ है। इसके अलावा bihar इकोनॉमिक सर्वे 2021 और bihar budget 21-22 भी है, और bihar budget 22-23 और इकोनॉमिक सर्वे हम लोग इक्कीस बाईस का ऑलरेडी कर चुके हैं, उसका अलग से सीरीज बना के बहुत ही डिटेल। तो उसका पर्पस ये था कि रिसेंट का डेटा ज़्यादा पूछेगा in comparison to previous data. तो दोनों डेटा है, दोनों से पूछ सकता है। तो इसमें जितना पूछ जा सकता था हम लोग इसमें डिस्कस किए हैं, शॉर्ट करके डिस्कस किए हैं। इसके अलावा हम लोग bihar का परिचय जो है ऐसे इस कंटेंट से हम लोगों ने डिस्कस किया। bihar एक नज़र में जो बेसिक चीज़ें थी इसके पहले वाली वीडियो में जो सुबह में रिलीज हुई थी आप लोगों को मिली थी। और bihar में प्रथम क्या है, विधानसभा चुनाव मोटा मोटी हम लोग देख लिए 2020, चूँकि ये दिसंबर नवंबर के आसपास हुआ था 2020 में, और उसके बाद एग्जाम हुआ था पीटी का छियासठवीं का, तो उसके बाद का ही करंट अफेयर्स आएगा, लेकिन फिर भी हम लोग मोटा मोटी देख लिए। उसके बाद bihar में क्या क्या कौन क्या कहाँ है, ये एक इम्पोर्टेंट पार्ट था, ये कर लिए। लोकसभा में कुछ खास था नहीं। विकसित bihar के सात निश्चय, सात निश्चय टू, ये दोनों इंपॉर्टेंट था, तो दोनों को हमने डिस्कस किया। bihar की जनगणना के बारे में जो इंपॉर्टेंट बातें थी डिस्कस की। और प्रमंडल जिला के बारे में सब कुछ पता है, बस तीन प्रमंडल ऐसा है जिसके बारे में याद नहीं रहता है, वो याद रहना चाहिए। जैसे तिरहुत प्रमंडल का हेडक्वार्टर कहाँ है, तो मुजफ्फरपुर में है, कोसी का सहरसा में है, और मगध का गया में है। बाकी सब चीज़ें तो नेम से ही पता है, जैसे कि सारण का आपका छपरा में है, जैसे आपका अगर <clears throat> बात करें भागलपुर का तो भागलपुर में है, इस तरह से। तो ये आर्थिक सर्वेक्षण हमने बजट तक किया। bihar में शासन व्यवस्था ये बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन वन रिपोर्ट इंपॉर्टेंट है, ये हम लोग देखेंगे। bihar की इसमें जो देखेंगे bihar की प्रमुख योजनाएं देखेंगे, पद्म पुरस्कार, खेल, और bihar में पुरस्कार और सम्मान, और bihar में चर्चित व्यक्ति, चर्चित स्थान जो है इंपॉर्टेंट पार्ट्स है। तो ये अभी इस वीडियो में ये पूरा बुक खत्म हो जाएगा। इसके अलावा जो ये वस्तुनिष्ठ प्रश्न है जो इसमें दिया हुआ है वो 738 वस्तुनिष्ठ प्रश्न है भाई लोग, और ये वस्तुनिष्ठ प्रश्न हम लोग डिस्कस करेंगे, लेकिन बिफोर डेट हम लोग कंप्लीट करेंगे। हमारा थ्रस्ट हमेशा से रहा है कि हम लोग डिटेल करें, हमारा डिटेलिंग हो जाएगा इस तो क्या होगा कि हमारा कनेक्शन बन सकता है, हम, हम कनेक्ट कर पाएंगे दूसरे दूसरे टॉपिक्स को, दूसरे दूसरे इवेंट्स को एक दूसरे में कनेक्ट कर पाएंगे, तो रटने की ज़रूरत कम पड़ेगी। एनालिटिकल अप्रोच हमारा है, एनालिटिकल अप्रोच को फॉलो करके और रिजल्ट पक्का होना है, इसमें कोई डाउट नहीं है। बस आप लोग फॉलो कीजिए, पूरा वीडियो देखिए, स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि, क्योंकि इस तरह का मतलब कंटेंट हम डालते हैं कि मेरा पर्पस रहता है कि आपको हर कुछ बढ़िया से पता हो।
ऊपर ऊपर शॉर्टकट वाला हमारा नहीं है तरीका, हमारा तरीका है कि आपको डिटेलिंग में समझ में आए, ठीक है, और पूरा का पूरा आपका फोकस जो है इस पे अगर रहेगा तो पक्का रिजल्ट होना है, इसमें कहीं पे कोई डाउट नहीं है। चलिए शुरू करते हैं, लेकिन इसके पहले हम बता दें कि हम लोगों ने बिहार के इतिहास विकास पर से जो बहुत ही डिमांडिंग बुक है उससे हमने कर ली है। अब उसके अलावा हमने बिहार का भूगोल भी किया है, बिहार का साहित्य और भाषा बोली और साहित्य संस्कृति भी हम लोग कर चुके हैं। कुछ छोटा मोटा टॉपिक बचा है जो हम लोग करना है। उसके बाद इकोनॉमिक सर्वे हिंदी इंग्लिश दोनों में हम लोग किए हैं, बजट हिंदी इंग्लिश दोनों में किए हैं। करंट अफेयर्स अभी करना बाकी है, तो बिहार करंट अफेयर्स होने के बाद हम लोग करंट अफेयर्स जो पूरा पैकेज है उसको करेंगे। अगर आप लोग बोलेंगे तो हालांकि हिंदी मीडियम में बिहार का जो मटेरियल मिलता है वो हिंदी मीडियम में मिलता है। अगर आप लोग बोलेंगे तो हमारे पास इंग्लिश का भी प्रोविज़न है। अगर कुछ कैंडिडेट ऐसे हैं जो इंग्लिश मीडियम में लिखते हैं, इंग्लिश मीडियम में चाहते हैं मटेरियल, तो करंट अफेयर का मटेरियल हम इंग्लिश मीडियम में अवेलेबल करवा देंगे। लूसेंट को हम हिंदी में पढ़ाने वाले हैं। कुछ टॉपिक लूसेंट का बायोलॉजी या साइंस बोल दीजिए और आपका इकोनॉमिक्स बोल दीजिए, इंग्लिश में पढ़ाएंगे, हिंदी दोनों में पढ़ाएंगे। लेकिन अगर आप लोग बोलेंगे तो दोनों का अलग अलग भी पढ़ाएंगे, लेकिन आप लोग बोलिएगा तब। तो चलिए आगे इसमें शुरू करते हैं, और जो लोग नए आए हैं वो सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे ताकि आपके पास हर वीडियो जो भी अपलोड होता है वो आपके पास पहुंचता रहे। तो चलिए अभी शुरू करते हैं। इसको थोड़ा हम लोग जूम कर लेते हैं ताकि प्रॉपर देखें। ये हम लोग शुरू करेंगे बिहार की शासन व्यवस्था, और यहाँ से हम लोग शुरू करेंगे भूमिका जो भी है इसमें, वहाँ से हम लोग शुरू करेंगे ताकि कुछ भी छूटे नहीं, थोड़ा बड़ा बड़ा दिखेगा तो आप लोग को आसान होगा और मुझे भी अच्छा लगेगा। तो इसमें जो इम्पोर्टेंट होगा मैं बोलते चला जाऊंगा, बाकी को मैं रीडिंग डालूंगा ताकि आप लोग हमारे साथ बन रहिए। देखिए ये वीडियो देखने पर बनाने का पर्पस ये नहीं है सिर्फ कि आपको बहुत इंपॉर्टेंट बहुत सारा चीज़ आपको पता होगा, बहुत इंपॉर्टेंट बहुत चीज़ें पता होगी, लेकिन ये बुक आप खत्म करने में दस दिन लगाएंगे और वही बुक मैं आपको चार दिन में पढ़ा, चार घंटे में से छः घंटे में पढ़ा दूंगा। मतलब चार पाँच घंटे में बुक खत्म हो जाएगा, उसके बाद चार पाँच घंटे दो तीन घंटे में मेरे ख्याल से सारा साढ़े सात सौ क्वेश्चन हम लोग खत्म कर लेंगे। तो ये इंपॉर्टेंट है कि आप विद इन टाइम बाउंड अगर हमारे साथ जुड़े हुए हैं तो आपका पूरा का पूरा सिलेबस कंफर्म खत्म हो जाएगा। इनफैक्ट हम लोग रिवीजन भी करवाएंगे, चालीस मॉक लेके अगर आ रहे हैं हम लोग, चालीस मॉक अलग अलग लेके आ रहे हैं, दस दस का सेट है और वो पूरा का पूरा आपका चालीस दिन तक चलते रहेगा और उसके साथ आपका ये जो क्लास है ये चलते रहेगा। तो घबराना नहीं है, बस कंसिस्टेंसी मेंटेन करनी है। एक प्रांत के रूप में बिहार बंगाल से अलग होकर बिहार राज्य का गठन 22 मार्च 2012 को हुआ, जिसमें उड़ीसा शामिल था। ठीक है, आगे चल के ये बात बहुत बार हम लोग डिस्कस कर चुके हैं हिस्ट्री वाला पार्ट में, आप लोग हिस्ट्री वाला भी वीडियो देखिएगा। बिहार की हिस्ट्री से बहुत क्वेश्चन आता है, बिहार के करंट से, और टोटल करंट मिला के मोटा मोटी पैंतीस से चालीस क्वेश्चन आता है, बिहार की हिस्ट्री से पैंतीस से चालीस क्वेश्चन आता है और साइंस से चालीस क्वेश्चन आता है इंक्लूडिंग मैथ। अगर बात करें सिलेक्शन तो आपका यही करवा देगा, और इस पर हमारा सारा थ्रस्ट है। स्ट्रेटेजी हमारा इस तरह से है कि सबसे ज़्यादा फोकस हमें जो सबसे ज़्यादा नंबर फेचिंग सब्जेक्ट्स है उस पर करना है।
तो इसलिए हम ये सब चीज़ें कर रहे हैं अभी Bihar Current Affairs के बाद बाकी करंट अफेयर्स करेंगे। तो हमारा टारगेट तो यहीं से खत्म हो जाएगा, अगले दस दिन के अंदर आप तैयार रहेंगे एक सौ बीस क्वेश्चन के लिए। उसके अलावा जो हम लोग पढ़ेंगे उससे किया जाएगा। तो उड़ीसा को कब अलग किया? एक अप्रैल उन्नीस सौ छत्तीस को, और पंद्रह नवंबर दो हज़ार को झारखंड अलग से हो गया। ये सब सवाल पूछता है, याद रखिएगा। कितना लिया? झारखंड संयुक्त बिहार का लगभग पैंतालीस दशमलव पचासी भाग लेकर अलग हुआ। कितना? संयुक्त बिहार का पैंतालीस दशमलव पचासी प्रतिशत भाग लेकर झारखंड अलग हुआ। इस विभाजन के परिणाम स्वरूप अब बिहार का स्थान जनसंख्या के दृष्टि से तीसरा, जबकि क्षेत्रफल की दृष्टि से तेरहवां लग गया, बारहवां हो गया। लद्दाख बीच में घुसा तो मतलब जम्मू एंड कश्मीर का बाइफर्केशन हुआ। तो बिहार की शासन व्यवस्था में आप समझ सकते हैं विधायिका है, व्यवस्थापिका और कार्यपालिका, न्यायपालिका जो हर जगह होता है। इसमें कुछ देखिए, राज्य विधायिका का नाम विधानमंडल है। संविधान के अनुच्छेद 168 के अनुसार प्रत्येक राज्य के एक विधानमंडल का गठन किया गया। एक 168 में 171 और 169 के बारे में हम कल चर्चा किए थे। इस, इस करंट अफेयर्स के ही संदर्भ में हमने ये चर्चा करी थी कि 169 क्या कहता है और 171 क्या कहता है। तो आप अगर पिछले वाला वीडियो नहीं देखे हुए हैं तो जाके देखिएगा, उसमें समझ में आ जाएगा। तो 168 में प्रत्येक राज्य में विधानमंडल का गठन किया गया, जो राज्यपाल, विधानसभा और विधान परिषद, यानी कि ये तीनों को मिला के उसको बोलते हैं विधानमंडल। जैसे कि पार्लियामेंट क्या होता है? पार्लियामेंट में सिर्फ संसद भवन नहीं होता है, उसमें राष्ट्रपति भवन भी होता है, राज्यसभा और लोकसभा, ये तीनों मिला के पार्लियामेंट कहलाता है। उसी तरह से विधानमंडल जो होता है, राज्यपाल, विधानसभा और विधान परिषद, ये तीनों को मिला के कहलाता है। तो ये भी सवाल पूछता है कि पार्लियामेंट में क्या नहीं है या पार्लियामेंट में क्या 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 इंक्लूडेड है, तो आप थ्री लाइनर में पूछ देगा या एक से ज़्यादा का ऑप्शन तो रहता ही है, अभी तो सारा लगभग थ्री लाइनर क्वेश्चन है। तो ये ध्यान रखेंगे, पार्लियामेंट में राष्ट्रपति भवन, लोकसभा, राष्ट्रपति सेक्रेटरीट जो होता है, और माने राष्ट्रपति, लोक, लोकसभा और राज्यसभा, ये तीनों आता है। उसी तरह से विधानमंडल में ये तीनों आता है, राज्यपाल, विधानसभा और विधान परिषद। अगर विधान परिषद हो तो जिस स्टेट में विधान परिषद हो उस स्टेट में विधान परिषद बढ़ना, ये दोनों। अच्छा, अभी कितने स्टेट में विधान परिषद नहीं है, ये भी एक सवाल है, और कितने में है तो आप लोगों को पता होगा, नहीं पता होगा तो छः में है। आप लोग कमेंट करके बताइए कौन कौन सा स्टेट है। और उसके लिए अगर ये जानना है तो ज्योग्राफी वाला पार्ट में हम लोग डिस्कस किए हुए हैं विवास पनोरमा का, कि उसमें कौन कौन सा स्टेट है जिसमें विधान परिषद नहीं है, सॉरी है, तो वो आप देख सकते हैं।
विधानसभा निम्न सदन और विधान परिषद उच्च सदन कहते हैं। जैसे लोकसभा लोअर हाउस होता है और राज्यसभा अपर हाउस होता है, वो उसी तरह से स्टेट में विधानसभा लोअर हाउस होता है और राज्यसभा सॉरी विधान परिषद अपर हाउस होता है। ठीक है, अपर हाउस और लोअर हाउस कहने का लॉजिक क्या है, थोड़ा सा अपर हैंड होता है, वो पॉलिटिक्स पढ़ेंगे, पॉलिटिकल साइंस पढ़ेंगे तब डिस्कस करेंगे, नहीं तो यहाँ पे टाइम पर कम पर गए। इसे निम्न सदन भी कहा जाता है। इसे सदस्यों की कुल संख्या दो सौ तैंतालीस है। विधानसभा को निम्न सदन कहते हैं। नवंबर दो हज़ार bihar राज्य पुनर्गठन अधिनियम दो हज़ार के तहत एंग्लो इंडियन की एक सीट झारखंड के पास चली गई है। विधानसभा के सदस्यों का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है, आप लोगों को पता है। विधानसभा के सदस्य होने के लिए न्यूनतम उम्र सीमा पच्चीस वर्ष है। ये सवाल पूछता है, तो पच्चीस वर्ष और इक्कीस वर्ष में कंफ्यूजन नहीं होना है। विधानसभा का सदस्य होने के लिए इक्कीस वर्ष नहीं पच्चीस वर्ष होना चाहिए, याद रखिएगा। विधानसभा का सदस्य बहुमत के आधार पर निर्वाचित होता है, ये भी आपको पता है। अनुच्छेद एक सौ अठहत्तर के अंतर्गत विधानसभा के अध्यक्ष एवं उपाध्यक्ष की नियुक्ति होती है। ये सवाल पूछता है किस अनुच्छेद के अंदर विधानसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की नियुक्ति होती है, तो अनुच्छेद एक सौ उनासी के तहत विधानसभा अध्यक्ष अपना पद उपाध्यक्ष को संबोधित करते हुए त्याग कर सकता है। तो अध्यक्ष जो है अपना पद त्याग एक सौ उनासी अनुच्छेद के अंदर, यानी कि आर्टिकल एक सौ उन्यासी के अंतर्गत जो विधानसभा का चेयरमैन होता है वो अपना रेजिग्नेशन दे सकता है। तो ये जो फिगर है ये आप लोग को, ये तो आप लोग को पता होगा, लेकिन फिर भी एक नज़र तो जरूर बनता है। देख के जाइए, देख के कुछ भी छोड़ना नहीं है, देख के जाना है, क्योंकि शॉर्टकट मत अपनाइएगा प्लीज़। हाँ, कुल सदस्य की संख्या दो सौ तैंतालीस, अनुसूचित जाति का अड़तीस, अनुसूचित जनजाति का दो। प्रथम विधानसभा अध्यक्ष स्वतंत्रता के पूर्व ये थे और स्वतंत्रता के बाद कौन थे? बिंदेश्वरी प्रसाद। ये हम लोग पिछले वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। वर्तमान में विजय कुमार सिन्हा है। प्रथम प्रतिपक्ष नेता एस के बागे हैं और वर्तमान में प्रतिपक्ष में तेजस्वी यादव है। तो वर्तमान वाला तो पूछेगा नहीं, <clears throat> अगर कुछ पूछना होगा तो पहले का ही पूछेगा। आप विधान परिषद में चले जाइए, इसे उच्च सदन भी कहा जाता है। इसमें सदस्यों की कुल संख्या पचहत्तर है। विधान bihar विधान परिषद का गठन संविधान के अनुच्छेद एक सौ अड़सठ और इकहत्तर के अंतर्गत हुआ। एक सौ इकहत्तर हम कल डिस्कस किए हैं इसके प्रीवियस वाला पार्ट में, तो आप प्लीज उसको देख सकते हैं। शॉर्टकट में ही डिस्कस हुआ है, लेकिन आपको पता चल जाएगा क्या है। विधान परिषद का एक अस्थायी सदन है। विधान परिषद एक अस्थायी सदन है, ये अस्थायी सदन है। इसके सदस्यों की कार्यकाल कितनी होती है? छः साल होती है। जैसे वहाँ पे अपर हाउस में यानी कि राज्यसभा में जो सेंट्रल में होता है उसमें भी सदस्यों की संख्या छः साल होती है। सदस्यों का कार्यकाल छः साल होता है और अस्थायी सदन होता है। इसका विघटन नहीं होता है। विघटन नहीं होता मतलब डिसॉल्व नहीं होता है ये हाउस। जैसे विधानसभा या लोकसभा क्या होता है, डिसॉल्व हो जाता है। डिसॉल्व मतलब कि सरकार गिर जाती है। लेकिन राज्यसभा में ऐसा नहीं होता है, डिजोल्यूशन ऑफ हाउस नहीं होता है। अब वो क्यों नहीं होता है, पॉलिटिक्स में चलेंगे, इसीलिए बोल रहा हूँ कि भैया ये मैं बता रहा हूँ बिहार की शासन व्यवस्था जो कि पॉलिटिक्स पूरी तरह से है नहीं, लेकिन फिर भी हम लोग ये सब चीज़ डिस्कस करते चलते हैं। पर्पस ये होता है कि हर सब्जेक्ट का जो आपस में संबंध है उसको देखते हुए चलना, इसलिए स्किप नहीं कीजिएगा। बल्कि इसके तिहाई सदस्य प्रत्येक दूसरे वर्ष अवकाश ग्रहण कर लेते हैं। विधान परिषद के सदस्य होने के लिए न्यूनतम सीमा तीस वर्ष है। ये अपर हाउस में भी है, लोकसभा राज्यसभा में ऊपर वहाँ भी है, याद रखिएगा। ये सिर्फ यहाँ के लिए नहीं है, ये आपको <clears throat> सेंटर के लिए भी है। विधान परिषद की अध्यक्षता अध्यक्षता उपस्थित सदस्यों द्वारा निर्वाचित सभापति के द्वारा की जाती है। अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर एक के अनुसार किसी राज्य में विधान परिषद की संरचना एवं विघटन का अधिकार संसद को होता है। ये डिस्कशन हम कल कर चुके हैं, इसके पहले वाले वीडियो में फिर से बोल रहे हैं, वीडियो स्किप नहीं कीजिएगा। पसंद आ रहा हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। अनुच्छेद एक सौ बिरासी के अंतर्गत विधान परिषद के सभापति एवं उपसभापति की नियुक्ति होती है। तो ये अनुच्छेद याद रखिएगा कि विधान परिषद के सभापति और उपसभापति की नियुक्ति किस अनुच्छेद से होती है। तो आर्टिकल 182 में विधान परिषद यानी कि लेजिस्लेटिव काउंसिल के चेयरमैन एंड वाइस चेयरमैन की नियुक्ति होती है। अभी इसका संरचना देख लीजिए, पचहत्तर सदस्य हैं, निर्वाचित सदस्यों की संख्या तिरसठ है, मनोनीत बारह है, मतलब नॉमिनेटेड और इलेक्टेड। पुरुषों की कुल संख्या इकहत्तर है, महिलाओं की कुल संख्या चार है। प्रथम सभापति राजीव रंजन प्रसाद सिंह थे और प्रथम महिला सभापति राजेश्वरी देवी थी और वर्तमान सभापति अवधेश नारायण सिंह। ये याद रखिएगा क्योंकि विधान परिषद के बारे में जनरली आदमी पढ़ के नहीं जाता है, ठीक है, तो ये याद रखेंगे, ठीक है। और सचिव सुनील कुमार पवार है, ये भी याद रखेंगे क्योंकि कभी कभी सभापति नहीं पूछ के सचिव पूछ देता है। अच्छा, एक बार पूछा था मुख्य सचेतक, ठीक है, तो संजय कुमार सिंह है और ये प्रतिपक्ष के भी सुबोध, तो सत्ता पक्ष के ही जनरली पूछता है, तो याद रखेंगे संजय कुमार, संजय कुमार सिंह है मुख्य सचेतक, याद रखेंगे। अब आइए बिहार विधान परिषद के दलगत संगति, तो जनता दल यूनाइटेड के तेईस है और जनता पार्टी के, भारतीय जनता पार्टी के बीस सदस्य हैं। हालांकि ये नहीं पूछेगा। अब आ जाइए कार्यपालिका मतलब एग्जीक्यूटिव। तो कोई भी सरकार का तीन अंग होता है। आप लोग तैयारी कर रहे हैं तो आप लोगों को पता होगा कि कोई भी सरकार का तीन अंग होता है।
एक लेजिस्लेटिव, एक एग्जीक्यूटिव और तीसरा जुडिशियरी। ठीक है, तो लेजिस्लेटिव जो कानून बनाता है, एग्जीक्यूटिव जो कानून को इम्प्लीमेंट करता है, और और जुडिशियरी जो होता है वो कानून को इम्प्लीमेंट करवाता है। एग्जीक्यूट करना, इम्प्लीमेंट करना दोनों अलग अलग चीज़ें। सपोज कीजिए कोई कानून बना कि इस समाज के इस तबके को ये बेनिफिट मिलना चाहिए, तो एग्जीक्यूटिव का काम है कि वो उस काम को भली भांति करवाए, उन तक वो सुविधा को, उस बेनिफिट को पहुंचाए। एग्जीक्यूटिव का ये ड्यूटी है। अब सपोज कीजिए कि वो पहुंचा रहा है लेकिन कहीं पे त्रुटि है, या पहुंचा नहीं पा रहा है, या बीच में कुछ गोलमाल हो रहा है, तो वो तबका का लोग अगर कोर्ट ऑफ लॉ में जाएगा, जस्टिस खोजेगा कि सरकार ने ये कानून बनाया, यानी कि लेजिस्लेटिव सिस्टम ने एक कानून बनाया और इसमें हमें ये फ़ायदा मिलना चाहिए जो नहीं मिल रहा है, ठीक है, एग्जीक्यूटिव जो है हम हमको फ़ायदा नहीं दे रहे हैं, तो क्या करेगा न्यायपालिका कि न्यायपालिका इस कानून को उठा के और इसको ऑर्डर देगा कि इसको इम्प्लीमेंट करो। तो ये कानून को या तो सही और गलत ठहराने का काम करता है, कानून सही है कि नहीं संविधान के हिसाब से, और फंडामेंटल राइट को इन्फोर्स करता है। इसके अलावा जस्टिस प्रोवाइड करता है, किसी भी चीज़ का जस्टिस हो। बहुत डिटेल में नहीं जाएंगे, पॉलिटिक्स बहुत ज़्यादा डिटेल में हमें नहीं, पॉलिटिकल साइंस यहाँ पे नहीं पढ़ना है। बस हम एक चीज़ दिखा रहे थे कि तीन तीन स्ट्रक्चर होता है, तो तीन स्तंभ होता है किसी भी सिस्टम का, मतलब इकोनॉमी का। आप स्टेट की बात करें चाहे सेंट्रल की बात करें तो तीन। तब अब हम लोग पहले पढ़ रहे थे क्या, विधायिका मतलब लेजिस्लेटिव सिस्टम। अब लेजिस्लेटिव कानून कौन बनाता है? मंत्री लोग कानून बनाता है, जो विधान परिषद विधानमंडल में पास होता है, विधान परिषद में पास होता है, राज्यपाल उसको। एग्जीक्यूटिव कौन होता है? तो जो सरकारी ऑफिशियल्स होते हैं, एग्जीक्यूटिव, रियल एग्जीक्यूटिव होता है राज्यपाल स्टेट में, और सेंटर में राष्ट्रपति होते हैं। तो पूरे देश में जो भी काम होता है राष्ट्रपति के ही बिहाफ पे होता है। <clears throat> तो यहाँ पे राज्य में कार्यपालिका क्या है? एग्जीक्यूटिव सिस्टम में राज्यपाल पहले, इसकी तीन इकाइयां हैं, राज्यपाल, मुख्यमंत्री और मंत्रिपरिषद। तो सबसे पहले राज्यपाल आते हैं, फिर मुख्यमंत्री आते हैं, मंत्रिपरिषद आता है। देखिए मिनिस्टर है, इसका मतलब सिर्फ ये नहीं कि लेजिस्लेटिव पावर है, उसको पास एग्जीक्यूटिव पावर भी होता है। वो डिटेल में हम लोग जब पॉलिटिकल साइंस पढ़ेंगे तो उसमें देखेंगे कि लेजिस्लेटिव पावर अलग होता है, एग्जीक्यूटिव पावर अलग होता है। तो इसमें भी तीन इकाइयां हैं, राज्यपाल, मुख्यमंत्री और मंत्रिपरिषद। मंत्रिपरिषद समझते काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स। तो राज्यपाल संविधान के अनुच्छेद एक सौ तिरपन के तहत राज्य के लिए एक राज्यपाल की व्यवस्था की गई। किसके तहत? एक सौ तिरपन के तहत राज्य में राज्यपाल की व्यवस्था की गई, गवर्नर की। तो गवर्नर का प्रोविजन होगा स्टेट में, इसके लिए कौन सी आर्टिकल है? वन, वन फिफ्टी थ्री। राज्यपाल राज्य का सर, सरकार का संवैधानिक अथवा कार्यपालिका का प्रधान होता है, जो हम बोल चुके हैं। आर्टिकल 154 के अनुसार राज्य की समस्त कार्यपालिका शक्ति राज्यपाल के पास होती है। किस अनुच्छेद के तहत, यानी कि आर्टिकल के तहत राज्यपाल को सारी कार्यपालिका की पावर होती है? तो ये आर्टिकल 154 के तहत। 153 में ये दिया गया है कि प्रोविजन होगा और यहाँ पावर मिलता है इनको कि सारी कार्यपालिका की पावर राज्यपाल को होगी। राज्य के प्रमुख वैधानिक प्रमुख, स्टैट्यूटरी, संवैधानिक, वैधानिक जो बोलिए, होने के बावजूद राज्यपाल को मंत्रिपरिषद की सलाह एक सौ तिरसठ के अनुसार से कार्य करना होता है। जैसे प्रेसिडेंट को on the aid and advice of the council of minister करना पड़ता है एट द सेंटर, उसी तरह राज्यपाल को ये मंत्रिपरिषद से सलाह, मंत्रिपरिषद के सलाह पे कार्य करना पड़ता है। ये अनुच्छेद एक सौ तिरसठ में लिखा हुआ है, इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। कभी-कभी वो अपना विवेकानुसार, कभी-कभी वो अपना विवेकानुसार भी कार्य करता है। राज्यपाल की नियुक्ति प्रधानमंत्री के सिफारिश पर राष्ट्रपति द्वारा पांच वर्षों के लिए की जाती है। याद रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इनकी नियुक्ति, राज्यपाल की नियुक्ति प्रधानमंत्री के सिफारिश पर राष्ट्रपति द्वारा पांच सालों के लिए की जाती है। यहाँ पे शपथ दिलाने की बात नहीं हो रही है, नियुक्ति की बात हो रही है, ध्यान रखेंगे। एग्जाम में दो वर्ड पूछता है, राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है, राज्यपाल का आ, को शपथ कौन दिलाता है, तो शपथ दिखाता है chief justice of high court. और नियुक्ति कौन करता है, तो ये लंबा लंबा ऑप्शन रहेगा भाई, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, chief justice of high court, chief justice of India, ठीक है, इस तरह से ऑप्शन रहेगा। स्पीकर लोक लोकसभा, ऐसा कुछ करके ऑप्शन रहेगा। और एक लंबा भी ऑप्शन रहेगा, उसमें दो तीन भी लंबा ऑप्शन हो सकता है। प्रधानमंत्री के सिफारिश पर राष्ट्रपति नियुक्ति करते हैं, ठीक है, राष्ट्रपति करते हैं प्रधानमंत्री की सिफारिश पर, ये अगर ऑप्शन है, और या फिर सिर्फ राष्ट्रपति है, तो ऐसा करेंगे कि अगर दोनों में से एक है, राष्ट्रपति है तो सीधे राष्ट्रपति मारेंगे, प्रधानमंत्री के सिफारिश पर राष्ट्रपति है तो ये ज़्यादा अप्रोप्रिएट, चूंकि आंसर मांगा जाता है सबसे मोस्ट अप्रोप्रिएट, तो खुश होके राष्ट्रपति नहीं मार देना है। अगर ये पहला ऑप्शन यही रहेगा राष्ट्रपति, आप लगे अरे राष्ट्रपति जो करता है, हम लोग देखे थे वीडियो में डिस्कस किए थे, राष्ट्रपति मार के चले, ऐसा नहीं करना है, चार ऑप्शन पढ़ना है। मैं हमेशा बोलता हूँ कि आसान क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए, आसान क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए, और आसान क्वेश्चन इसी तरह से गलत होता है क्योंकि जो ये ऑप्शन मैं बोल रहा हूँ ना कि प्रधानमंत्री की सिफारिश पर राष्ट्रपति नियुक्ति करते हैं, ये ऑप्शन आपका तीसरा रहेगा या चौथा रहेगा। जहाँ तक आप पढ़ेंगे नहीं, हड़बड़ी में मार के निकल जाएंगे और गलती हो जाएगा। बी केयरफुल, आसान क्वेश्चन में ज़्यादा गलती होने का चांस होता है, और सिलेक्शन आसान क्वेश्चन होता है, टफ क्वेश्चन किसी से नहीं बनता है, तो आपसे भी नहीं बनना है, ठीक है। लेकिन जो आसान क्वेश्चन सही करके आ जाता है उसका रिजल्ट हो जाता है। इसलिए टफ के पीछे नहीं भागना है, दिल पे नहीं लेना है, ठीक है ना, कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, वो सिर्फ फील्ड में ही हो सकता है। एग्जामिनेशन हॉल में लिमिटेड टाइम में लिमिटेड काम करना होता है, तो जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं वाला सिर्फ जब तक आप पढ़ाई कर रहे हैं, स्टडी कर रहे हैं तब तक लग रही है, लेकिन जो दो घंटा में ना उस एग्जाम के डिमांड के हिसाब से काम करना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये पाँच वर्षों के लिए नियुक्ति की जाती है। राज्यपाल बनने के लिए न्यूनतम आयु सीमा पैंतीस वर्ष है। देखिए राज्यसभा में तीस वर्ष है, विधान परिषद में तीन वर्ष है, तीस वर्ष है, एंट्री के लिए, और विधानसभा में मेंबरशिप के लिए 25 वर्ष है, लेकिन राज्यपाल के लिए मिनिमम 35 वर्ष है। याद रखेंगे, पूछता है राज्यपाल केंद्र तथा राज्य के बीच की कड़ी कहलाता है। केंद्रीय विद्यालयों को छोड़कर वो राज्य के सभी विश्वविद्यालय की कुलाधिपति चांसलर होता है। जाहिर सी बात है कि सेंट्रल में अगर सेंट्रल यूनिवर्सिटीज है तो वहाँ पे कौन होते हैं? प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया होते हैं चांसलर, और जो राज्य का जो यूनिवर्सिटी होता है उसके चांसलर होते हैं कौन? तो राज्यपाल, गवर्नर होते हैं। राज्यपाल के पास शक्ति क्या क्या होता है? तो मुख्य शक्ति यहाँ पे देख लीजिए, हम लोग बिहार के संदर्भ में बात कर रहे हैं तो ऐसा नहीं कि स्पेसिफिक है, बिहार में अलग है और बाकी जगह पे अलग है, लेकिन बहुत ज़्यादा डिटेलिंग में यहाँ पे नहीं जाएगा क्योंकि हम लोग पीटी पॉइंट ऑफ व्यू से भी पढ़ रहे हैं, लेकिन जितना लिखा है बहुत काफ़ी है, इंपॉर्टेंट है जो हमारे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से है। तो राज्यपाल की शक्तियों एवं कार्य, मुख्यमंत्री, मंत्री या महाधिवक्ता, लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों के राज्य सदस्यों, राज्य के बड़े बड़े अधिकारियों को नियुक्ति करते हैं। कौन करते हैं भाई? तो राज्यपाल करते हैं। विधानसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय, एंग्लो इंडियन के समुदाय के एक सदस्य को मनोनीत करते हैं। किस अनुच्छेद के तहत? एक सौ तीन सौ तैंतीस के आर्टिकल के तहत एंग्लो इंडियन का विधानसभा में एक मनोनीत करते हैं। विधानमंडल काउंसिल, विधानमंडल मतलब लेजिस्लेटिव काउंसिल की बैठक बुला सकता है, स्थगित कर सकता है तथा इसकी अवधि बढ़ा सकता है। ठीक है, ये तीनों काम कर सकते हैं, स्थगित भी कर सकते हैं, इसकी अवधि भी बढ़ा सकते हैं और बुला भी सकते हैं। विधानसभा को भंग भी कर सकते हैं, पावर है इनके पास। अध्यादेश जारी कर सकते हैं अनुच्छेद 213 के तहत, यानी कि अगर अध्यादेश मतलब ऑर्डिनेंस होता है, अगर सरकार अगर सेशन में नहीं है, अगर विधानसभा सेशन में नहीं है और उस चीज़ में कोई कानून बनाना है तो उस समय गवर्नर के साइन से अध्यादेश आ सकता है। ठीक उसी तरह से जो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया अध्यादेश लाते हैं, जैसे कि लॉकडाउन के समय फार्म बिल के फार्म बिल के लिए लाया गया था, तीन जो फार्म बिल था उसके लिए अध्यादेश लाया गया था और अध्यादेश ला के उसको आनन फानन में कानून को इम्प्लीमेंट किया गया, जो बाद में जब पार्लियामेंट सेशन में आया तो उसको बिल को पास करवाया गया और पार्लियामेंट से उसको पास करवाया गया। तो अध्यादेश टेम्प्रोरी बेसिस पे लाया जाता है। तो ये अध्यादेश लाने का जो पावर है 213 नंबर अनुच्छेद के अंतर्गत राज्यपाल को मिला हुआ है और राज्यपाल की पूर्व स्वीकृति से ही विधानसभा के वित्त विधेयक प्रस्तुत किया जा सकता है, फाइनेंस बिल प्रस्तुत किया जाता है, वो पहले स्वीकृति देनी पड़, लेनी पड़ती है राज्यपाल की अनुच्छेद 202 के तहत। किसी व्यक्ति के दंड को क्षमा एवं निलंबन कर सकता है और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति हेतु राष्ट्रपति को परामर्श परामर्श दे सकता है। राष्ट्रपति ही करते हैं उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की, लेकिन उनको परामर्श देते हैं कौन? तो राज्यपाल। अब इनकी हिस्ट्री, राज्यपाल की जो हिस्ट्री है बिहार में वो थोड़ा देख लेते हैं। बिहार के प्रथम राम रा, राज्यपाल ये पूछता है सवाल, बिहार के वर्तमान फागू चौहान ये भी पूछता है। बिहार के प्रथम कार्यवाहक राज्यपाल उज्ज्वल नारायण सिन्हा थे। भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट के तहत बिहार के प्रथम गवर्नर सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा हुए थे। बिहार के अब तक कुल आठ बार राष्ट्रपति शासन लग चुका है। ये सवाल पूछता है भाई, इंपॉर्टेंट है। और ये भी पूछता है कि कितनी बार लगा है, ये भी पूछता है।
अच्छा बाकी नहीं दिख रहा है ना, थोड़ा जगह कम पड़ रहा है, कोई बात नहीं। तो ये है। और बिहार में पहली बार राष्ट्रपति शासन 68 69 में लगा था और कुल दो सौ चौवालीस बयालीस दिनों के लिए लगा था। राष्ट्रपति बिहार में प्रथम राष्ट्रपति शासन के समय राज्यपाल नित्यानंद कानूनगो एवं मुख्यमंत्री भोला पासवान शास्त्री थे। तो ये सब चीज़ें हैं, पॉइंट टू बी पोंडर याद रखने की जरूरत है, ठीक है। अभी मुख्यमंत्री के बारे में आते हैं तो इसमें आपको ऐसा कोई सवाल बहुत ज़्यादा नहीं बनेगा। राष्ट्रपति के पावर्स के बारे में सवाल बनता है लेकिन इसमें कुछ ज़्यादा नहीं है, शक्तियाँ तो बहुत सारा है। तो मुख्यमंत्री राज्य की कार्यपालिका का वास्तविक प्रधान होता है, जैसे प्राइम मिनिस्टर होते हैं, आप लोगों को पता होगा, इसमें कहने की जरूरत नहीं है। राज्यपाल विधानसभा में बहुमत दल के नेता को मुख्यमंत्री नियुक्त करता है, लेकिन विशेष परिस्थितियों में जब विधानसभा में किसी भी दल को स्पष्ट बहुमत न प्राप्त होने के पर राज्यपाल स्वविवेक के आधार पर किसी भी व्यक्ति को मुख्यमंत्री नियुक्त कर सकता है। ये कर सकता है अगर किसी को बहुमत नहीं है तो किसी को भी मुख्यमंत्री अपने विवेक, स्व विवेक बशर्ते वह व्यक्ति विधानमंडल के दोनों सदनों में से किसी एक सदन होने की स, ए, किसी एक का सदस्य होने की योग्यता पूरी करता हो तथा साथ ही उसे छः माह की अवधि में दोनों में से किसी एक सदन की सदस्यता प्राप्त करना आवश्यक हो जाता है। यानी कि किसी को ही मुख्यमंत्री बनाया जा सकता है या मिनिस्टर बनाया जा सकता है, बशर्ते कि वो दोनों सदन में से किसी भी एक सदन का सदस्य होने का योग्यता रखता हो और छः महीने के अंदर अगर वो सदस्य है तो ठीक है, अगर नहीं है तो छः महीने के अंदर उसको किसी न किसी विधान परिषद या विधान सभा का सदस्य बनना पड़ेगा बनना पड़ेगा, अन्यथा उसे उस पद से त्यागपत्र देना पड़ता है। मुख्यमंत्री का कार्यकाल सामान्यतः पाँच वर्ष का होता है। मुख्यमंत्री की शक्ति है, शासन व्यवस्था, सब एवरीथिंग मुख्यमंत्री की शक्तियाँ है, ये मैं डिस्कस नहीं करूंगा, थोड़ा टाइम बच जाए, जाएगा, ठीक है। राज्य में राष्ट्रपति शासन अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के लागू होने से स्थिति में पारित होता है। प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे ये आप लोगों को पता होगा, श्री कृष्ण सिंह। बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री सातवीं बार कौन बने? नीतीश कुमार। ये पूछ देता है नीतीश बाबू के बारे में, ये पूछ देता है। बिहार के एकमात्र मुख्यमंत्री जिन्होंने तीन बार मुख्यमंत्री पद पर सुशोभित किया, एकमात्र मुख्यमंत्री श्रीमती राबड़ी देवी हैं, महिला मुख्यमंत्री। बिहार के प्रथम गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री श्री महामाया प्रसाद सिन्हा थे। और निम्नलिखित मुख्यमंत्रियों का कार्यकाल ये सब नहीं पूछेगा। मंत्रिपरिषद ये किस अनुच्छेद में आता है ये ध्यान रखेंगे, बस ध्यान रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। ए, हम लोग को बहुत देखिए, हम लोग जो फोकस कर रहे हैं ना, बहुत ही ज़्यादा हम लोग फोकस्ड हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, इसलिए हम बोले इंपॉर्टेंट तो है लेकिन इस लेवल का नहीं है कि बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेड है। हम लोग सबसे ज़्यादा एक्सपेक्टेड पर ध्यान दे रहे हैं, लेकिन तब भी आप जब पढ़े रहेंगे ना तो ध्यान रहेगा, कनेक्शन बना के रखेंगे तो ध्यान रहेगा। देखिए सारा राज्यपाल का जो अनुच्छेद है ना सब दो सौ में आ रहा है, दो सौ तेरह, दो सौ दो, दो सौ सत्रह ऐसे में आ रहा है। अगर जब हम लोग पॉलिटिकल साइंस पढ़ने जाएंगे, मतलब पढ़ेंगे ही, तो जब पढ़ेंगे तो आप देखिएगा उसमें, उसमें प्रेसिडेंट का हंड्रेड वाला में आएगा। तो इस तरह से भी आप कोरिलेशन कर सकते हैं। देखिए, रिलेशन बनाना, कोरिलेट करना, लॉजिक लगा के पढ़ने से क्या होता है कि आपकी क्लियरिटी ज़्यादा होती है, आपके पास एक स्टोरी होता है जो आप नरेट करते हैं, आपका दिमाग उसको कैलकुलेट करता है। वरना, वरना एक फैक्ट्स को याद रख के दिमाग को याद रखना पड़ता है। और ऐसे क्या होता है कि बहुत सारी स्टोरीज को आपस में कनेक्शन तो आप लोगों को पता होगा, थोड़ा बहुत अगर नर्वस सिस्टम के बारे में जानते होंगे कि जितना ज़्यादा कनेक्टिविटी बढ़ता है नर्वस सिस्टम हमारा, मतलब ब्रेन का जो न्यूरॉन्स है वो बहुत ज़्यादा एक्टिव हो जाता है, तो रिजल्ट बहुत फास्ट लाता है, वो कैलकुलेशन ज़्यादा करता है जितनी ज़्यादा कनेक्टिविटी बढ़ती है तो। और ये अलग अलग इंसिडेंट्स को या अलग अलग डेटा को आपस में कोरिलेट करने से कनेक्टिविटी ज़्यादा बढ़ती है, सिर्फ न्यूरॉन्स की नहीं डेटा की। डेटा की कनेक्टिविटी बढ़ती है तो न्यूरॉन्स का, न्यूरॉन्स मतलब कनेक्ट कर पाता है। चलिए उत-, <laughs> उतना डिटेल में साइंस के बारे में नहीं जाना है अभी। तो राज्यपाल की सहायता हेतु एक मंत्रिपरिषद का गठन किया जाता है, जिसका प्रधान मुख्यमंत्री होता है, जो एक इक्यानवेवां विधान संविधान संशोधन 2003 के तहत प्रत्येक राज्य में मुख्यमंत्री सहित उस राज्य की विधानसभा के कुल सदस्यों की संख्या 15% से अधिक सदस्य मंत्रिपरिषद में नहीं हो सकती है। तो क्या हो गया, नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट जो हुआ, सो ये कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 2003 में हुआ था। तो दो सवाल, नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट कब हुआ था? 2003 में हुआ था, ठीक है। उसमें कहा गया कि मुख्यमंत्री सहित किसी भी राज्य की विधानसभा का कुल सदस्य संख्या के 15% से ज्यादा सदस्य मंत्रिपरिषद का नहीं हो सकता है। जैसे कि अगर सदस्यों की संख्या 100 है, ऐसे भाषा में आम आसान भाषा में समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि अगर विधानसभा, देखिए यहाँ पे विधानसभा लिखा हुआ, विधान परिषद नहीं लिखा है, या पूरा विधानमंडल नहीं लिखा, विधानमंडल का मतलब पूरा हो गया, विधानसभा, विधान परिषद और राज्यपाल। तो विधानसभा के सदस्यों से के 15% से ज़्यादा नहीं हो सकता। सपोज कीजिए कि विधानसभा में सौ सदस्य का सीट है कोई स्टेट में, तो उसमें 15 से ज़्यादा मिनिस्टर नहीं बना सकते, बस अधिक सदस्य मंत्रिपरिषद में नहीं हो सकते हैं। और ये मिनिस्टर इंक्लूडिंग चीफ मिनिस्टर है, यहाँ पे लिखा हुआ है मुख्यमंत्री सहित, ये लिखा हुआ है। तो ये कब हुआ? तो इक्यानवां जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुआ, नाइन्टी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो 2003 में हुआ, इसमें ऐसा कहा गया। तो मंत्रिपरिषद के मुख्य तीन प्रकार के मंत्री होते हैं, मंत्रिमंडल स्तर के मंत्री, राज्य मंत्री, स्वस्थ प्रभार और उपमंत्री। और इसमें कानून बनाने वगैरह, बजट पास करने का है, इसमें तो कुछ खास नहीं है। अब आ जाते हैं न्यायपालिका में। अब न्यायपालिका जो एक इम्पोर्टेंट नहीं, बहुत ही इम्पोर्टेंट इनफैक्ट कानून को इन्फोर्स करने का राइट्स को इन्फोर्स करने का काम न्यायपालिका का होता है। न्यायपालिका शासन का तीसरा प्रमुख अंग है। संविधान के अनुच्छेद 214 के तहत प्रत्येक राज्य में एक उच्च न्यायालय का प्रावधान किया गया है। किस तरह के आर्टिकल के तहत? 214 नंबर आर्टिकल के तहत हर राज्य में एक हाईकोर्ट का प्रोविजन है। परंतु अनुच्छेद 231 के तहत संसद के पास यह अधिकार है कि यह दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक उच्च न्यायालय की स्थापना कर सकता है। 214 क्या कहता है? 214 कहता है कि हर राज्य में एक उच्च न्यायालय होना चाहिए। लेकिन 231 क्या कहता है कि संसद के पास ये पावर है कि अगर वो चाहे तो दो राज्यों को या दो से अधिक राज्यों को एक उच्च न्यायालय दे सकता है, डिपेंडिंग अपॉन सपोज करो बहुत साइज छोटा है, नहीं तो एक हाईकोर्ट वहां से काम चला सकता है। मतलब ये पावर है पार्लियामेंट को। बिहार राज्य के न्याय व्यवस्था के लिए पटना उच्च न्यायालय है। पटना उच्च न्यायालय की स्थापना तीन फरवरी उन्नीस सौ सोलह को हुई थी, जो हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। संविधान के अनुच्छेद 217 के अनुसार उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश एवं अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश एवं संबंधित राज्य के राज्यपाल की सलाह से राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। ये भी सवाल पूछता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि हाईकोर्ट के जजों की नियुक्ति कौन करता है? तो हाईकोर्ट के भी जजों की नियुक्ति प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया करते हैं, राज्यपाल की नियुक्ति प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया करते हैं, लेकिन राज्यपाल की नियुक्ति president of India on the advice of prime minister करते हैं। हाईकोर्ट के जजों की नियुक्ति प्रेसिडेंट करते हैं ऑन एडवाइस ऑफ, किसके एडवाइस से? चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और chief justice of respective state. मतलब कि उस राज्य के चीफ जस्टिस जो है हाईकोर्ट के, उसके एडवाइस, उस राज्य के राज्यपाल और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। ये लिखा है उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश एवं संबंधित राज्य के राज्यपाल की सलाह पे करते हैं। तो ये ध्यान रखेंगे, कंफ्यूज इसमें नहीं होना है। और उच्च न्यायालय के न्यायाधीश पद के लिए बासठ वर्ष की उम्र सीमा तक बने रहते हैं, यानी कि बासठ साल तक एज इसमें दिया हुआ है न्यायाधीश के पद पे काम करने का। पटना उच्च न्यायालय की स्थापना तीन भारत अधिनियम तहत नौ सौ भारत सरकार अधिनियम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट उन्नीस सौ नौ में आया था ना, उन्नीस सौ नौ में आया था, उन्नीस सौ उन्नीस में आया था, उन्नीस सौ पैंतीस में आया था। जो उन्नीस सौ पैंतीस वाला जो लिया गया सबसे ज़्यादा अपने कॉन्स्टिट्यूशन बनाने में सबसे ज़्यादा हेल्प वहीं से लिया गया। और ये सवाल सीधा पूछता है, पूछा है, हमने सॉल्व किया है। और ये सीधा पूछता है कि कॉन्स्टिट्यूशन में ये पार्ट कहाँ से लिया गया, सबसे ज़्यादा पार्ट कहाँ से लिया गया, ये भी पूछता है। तो वो सबसे ज़्यादा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के नाइनटीन थर्टी फाइव से लिया गया था। ब्रिटिश पटना, ब्रिटिश भारत में पटना उच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति सर एडवर्ड मायडन चमियार थे। और ये अधिवक्ता, महाअधिवक्ता एडवोकेट जनरल, भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ पैंसठ के अनुसार राज्यपाल ऐसे किसी व्यक्ति को उच्च न्यायालय का न्यायाधीश होने की योग्यता रखता हो, उच्च न्यायालय की न्यायाधीश मतलब जो हाईकोर्ट का जज होने लायक हो, राज्य का महाधिवक्ता नियुक्त करता है। वह राज्य का उच्चतम विधि अधिकारी होता है, सबसे हाईएस्ट लॉ ऑफिसर होता है। ठीक है, भारतीय संविधान अनुच्छेद एक सौ सत्तर के अनुसार अधि महाधिवक्ता को राज्य विधानसभा में बोलने तथा भाग लेने का अधिकार है, किंतु मत देने का अधिकार नहीं है। ये सवाल पूछता है। ठीक है, ये सवाल पूछता है कि किस अनुच्छेद में महाधिवक्ता यानी कि एडवोकेट जनरल को बोलने का अधिकार नहीं है, आ, मत देने का अधिकार नहीं है। कहाँ पे भाई? तो विधानसभा में। तो इस आर्टिकल के अनुसार। ठीक है, उसके बाद कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स, और उसमें लिखेगा कि महाधिवक्ता एडवोकेट जनरल को विधानसभा में बोलने का अधिकार है, विधानसभा में बोलने का अधिकार नहीं है, मत देने का अधिकार है, मत देने का अधिकार नहीं है। अब दो बात सही और दो बात गलत, और पांचवा ऑप्शन क्या है? उपयुक्त में, उपयुक्त में से कोई नहीं है, एक से अधिक सही, यानी कि नन ऑफ द एबव और more than one is correct. तो इसमें क्या हो जाएगा? पांचवा आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन को ऐसे सोचना है, ऐसे समझना है, क्या पूछा जा सकता है हमसे। चलिए बिहार की प्रशासनिक ढांचा हम देखें। बिहार की प्रशासनिक प्रशासनिक व्यवस्था हम देखिए, इसमें ज़्यादा कुछ खास है नहीं, हम लोग वैसे ही इसको निकाल देंगे। ठीक है, उसके बाद जो सवाल जहाँ से बनने वाला होगा वो हम लोग जरूर कवर करेंगे, लेकिन मैं फिर से आपको याद दिला दूँ, वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक कर दीजिएगा और सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि आप लोग पास वीडियो पहुँचे। आपके पास पहुँचता ही नहीं है वीडियो। मैं चाहता हूँ कि जो भी सीरियस कैंडिडेट्स हैं, और ये सारा कुछ मैं सीरियस कैंडिडेट्स के लिए कर रहा हूँ। मैं रात में बारह बजे वीडियो रिकॉर्ड करता हूँ, दो बजे तक अपलोड करता हूँ, पाँच बजे सुबह कोशिश करता हूँ कि आपके पास अवेलेबल हो जाए। मतलब मैं ये चाहता हूँ कि जो लोग सीरियसली तैयारी कर रहे हैं, चूँकि मैं देखता हूँ यूट्यूब पे उस तरह का मटेरियल मुझे नहीं दिखता है, खासतौर पे बुक्स का डिटेलिंग नहीं दिखता है, तो मुझे लगता है कि जो रिमोट एरिया में लोग बैठे हुए हैं, बच्चे बट बैठे हुए हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, मेहनती हैं, बहुत सीरियस हैं, लेकिन रिसोर्सेज की कमी है, बुक किसी गाँव में नहीं मिलेगा, नेट तो मिल जाएगा लेकिन बुक नहीं मिलेगा। इसलिए मैं चाहता हूँ कि उनके पास ये पहुँचे। तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, ऐसे दोस्त आपके जो गांव के हैं और आप शहर आ चुके हैं, वो शहर नहीं आ पाए हैं, उन लोगों के लिए भी, उनको भी शेयर कीजिए, उनसे डिस्कस कीजिए, वो भी देखेंगे, आपसे डिस्कस करेंगे, उनका भी रिजल्ट होगा, आपका भी रिजल्ट होगा। ग्रुप में रिजल्ट बहुत अच्छा होता है, बहुत बड़ा ग्रुप नहीं बनाइएगा लेकिन शेयर कीजिए।
तो हम लोग मेहनत कर रहे हैं आप लोग के लिए, तो आप लोग भी सहयोग कीजिए, हमें इंकरेजमेंट मिलेगा, ताकि ये दो बजे रात तक, बारह बजे रात तक जो बैठ के एडिट करते हैं, उसको पढ़ाते हैं, रिकॉर्ड करते हैं, तो उसके लिए इंकरेजमेंट मिले। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इसमें बिहार की प्रशासनिक व्यवस्था का विभाजन भौगोलिक एवं प्रशासनिक दायित्वों के आधार पर किया गया है। राज्य के प्रशासनिक व्यवस्था राज्य कार्यपालिका के अधीन होती है। प्रशासन की सुविधा के लिए इसे पांच इकाइयों में विभाजित किया जाता है। तो आप लोगों को पता है, प्रमंडल मतलब कमिश्नरी, जिला मतलब मंडल जिसको बोलते हैं, अनुमंडल जब आप लोग बन के जाएंगे एसडीएम और या डीएसपी, प्रमंडल यानी कि block of agriculture, block development officer BDO जिसको बोलते हैं या सीयू बोलते हैं, रेवेन्यू ऑफिसर जो बोलते हैं, और पंचायत, ग्राम पंचायत तक का। तो ये पांच डिवीजन है, यहाँ से लोग काम करता है। तो अगर आप चाहते हैं कि अनुमंडल अधिकारी बने, डीएसपी बने, आप चाहते हैं कि सब रजिस्ट्रार बने, तो भैया कंसिस्टेंसी मेंटेन करनी पड़ेगी अगले डेढ़ साल तक, जब तक कि आपका फाइनल इंटरव्यू नहीं हो जाता। हम छोड़ने वाले नहीं हैं। और आप अगर सीरियस नहीं हैं तो जाहिर सी बात है कि आप स्किप करके निकल जाइएगा, आप छोड़ के निकल जाइएगा, आप दो मिनट देख के निकल जाइएगा। लेकिन मेरा पर्पस ये है कि जो लोग भी दो ही लोग सीरियस हैं देखेंगे, उनके लिए हम उनको उनके लास्ट लक्ष्य तक जब तक उनको हासिल नहीं हो जाए तब तक हम छोड़ेंगे नहीं। तो सचिवालय राज्य प्रशासन का प्रधान केंद्रीय प्रशासनिक इकाई है, जिसे हेडक्वार्टर बोलते हैं ना, किसी कंपनी का हेडक्वार्टर। उसी तरह से सरकार का जो हेडक्वार्टर है, जहाँ पे हमारे जो टॉप लेवल के ब्यूरोक्रेट्स बैठते हैं, जो प्रमोशन के बाद आप बैठेंगे या फिर आईएएस बनेंगे, यूपीएससी की तैयारी करेंगे, आईएएस बनेंगे, तो वहाँ पे <clears throat> टॉप लेवल के कैबिनेट सचिव ये सब बन के जाएंगे। तो मेहनत करना पड़ेगा उसके लिए। सचिवालय का मुख्य कार्य नीति निर्धारण, निर्देशन एवं क्रियान्वयन है। ठीक है, बिहार में सचिवालय गठन उन्नीस सौ बारह में किया गया था। ये सब बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, इस तरह का सवाल कुछ पूछता नहीं है। डिवीजन कितने हैं तो आप लोगों को पता है कि नौ डिवीजन है, और हम लोग ये ऑलरेडी इस वीडियो में पहले में कर चुके हैं। कोसी हम अभी बोले, कोसी का हेडक्वार्टर सहरसा है, दरभंगा तो दरभंगा है, तिरहुत का ये है आपका क्या बोलते हैं मुजफ्फरपुर में है, सारण का जानते हैं कि छपरा में है, और भागलपुर का भागलपुर प्रमंडल, उसके बाद आपका मगध का गया में है, पटना प्रमंडल तो जानते ही हैं, पूर्णिया प्रमंडल जानते हैं, मुंगेर प्रमंडल अपने हेडक्वार्टर में है। इसमें कुछ देखने की जरूरत नहीं है। सब डिवीजन एक सौ एक है सब डिवीजन, इसमें तो कुछ है नहीं खास, तो इसको हम स्किप करते हैं। ठीक है, और आगे बढ़ते हैं। पटना नगर निगम में भी कुछ नहीं है, पटना नगर निगम में टोटल बारह नगर निगम इसमें दिखाया गया है। ठीक है, यहाँ पटना से शुरू होता है और पूरा बारह नगर निगम दिखाया गया है, और पटना नगर निगम के बारे में कुछ लिखा है जो पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ बावन को पारित हुआ था। उसके बाद राष्ट्रपति शासन जो लगा वो थोड़ा सा एक बार देख लीजिए। पहली बार नाइनटीन सिक्सटी एट से नाइनटीन सिक्सटी नाइन भोला पसवा पासवान शास्त्री मुख्यमंत्री थे और राज्यपाल नित्यानंद कानूनगो जो हम लोग पढ़ चुके हैं। उसके बाद फिर सिक्सटी नाइन में से सेवेंटी तक लगा, दो टर्म में लगा, फिर सेवेंटी टू से सेवेंटी टू, मतलब तीन टर्म तक लगातार इन्हीं के क्रम में, इन्हीं के टाइम में लगा। तो सबसे ज़्यादा इनके टाइम में लगा है। उसके बाद राबड़ी देवी के टाइम में लगा है दो हज़ार निन्यानवे में एक बार लगा है, एक बार 2000 में लगा है, तो राबड़ी देवी के 2005 में थोड़ी लगा है, तो राबड़ी देवी के टाइम में सबसे ज़्यादा लगा है। उसके बाद अगर हम बात करें तो बिहार में पंचायती राज अधिनियम, ये बस हम इसलिए फास्ट चल रहे हैं कि ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं, एक आध सवाल कभी डाल देता है कभी नहीं डाल डालता है, लेकिन आपको ये नहीं होना चाहिए कि कुछ छूट के जा रहा है, इसलिए हम सारा कुछ कवर करना चाहते हैं। बिहार पंचायती राज, देखिए बिहार में ये सिर्फ करंट ही नहीं है, बिहार का हर चीज़ इसमें दिया हुआ है, जो भी बिहार से संबंधित सवाल है, ठीक है, तो ये हर चीज़ दिया हुआ है और बिहार का करंट अफेयर्स भी दिया हुआ है इसमें। तो आपका ये फुल पैकेज है बिहार का। बाकी हम लोग इतिहास और संस्कृति और ये सब चीज़ तो अलग अलग कर ही रहे हैं, लेकिन जो रिसेंटली कुछ रिपोर्ट्स आए हुए हैं, कुछ डाटा चेंज हुआ है जो हम लोग अपडेट करते जा रहे हैं वीडियो में। इस बुक में ये दो तीन महीना पहले छपा है और रिपोर्ट अभी आया है, तो हम अपडेट कर रहे हैं। जैसे हमने आईएमआर के बारे में बताया था कि अपना इकोनॉमिक सर्वे में जो हम लोग डिस्कस किए थे इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट, उसमें हमने बताया था कि इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट हमारा चेंज हो गया, जबकि यहाँ पे इसमें बुक में ज़्यादा दिखा रहा था, लेकिन इन्फेंट मोर्टेलिटी हमारा स्थिति ऐसा है कि नेशनल एवरेज जो है, कितना का है नेशनल एवरेज, देखे होंगे आप लोग तो वीडियो याद होगा, तीस का है और हमारा बिहार का उनतीस है। तो ये एमएमआर जो हमने चेंज करवाया कल की हाँ अभी इतना हो गया है, तो ये सब चीज़ें हैं। अभी हैप्पीनेस इंडेक्स में भी देखिए इंडिया का भी अभी आज ही आज ही पेपर में मैं देख रहा था, द बिजनेस लाइन में दिया हुआ था, तो उसमें नहीं अच्छा है। एनीवे, तो उसको हम लोग डिस्कस करेंगे करंट अफेयर्स में अलग से, जो पूरा करंट अफेयर्स डिस्कस करेंगे उसमें। बिहार में ग्राम पंचायत के गठन हेतु स्वतंत्र स्वतंत्रता प्राप्ति के तुरंत बाद उन्नीस सौ सैंतालीस में बिहार पंचायती राज अधिनियम पारित किया गया था। तुरंत आज़ादी के तुरंत समय ही बिहार में किया गया था। इस अधिनियम के तहत ग्राम पंचायतों में पंचायतों ने उन्नीस सौ उनचास में विधिवत अपना कार्य प्रारंभ किया। उन्नीस सौ उनसठ में बलवंत राय मेहता कमेटी आई थी, याद रखिएगा, बलवंत राय मेहता कमेटी पंचायती राज इंस्टीट्यूशन के लिए कौन सी कमेटी बनाई गई थी, ऐसा सवाल पूछता है और वो इकोनॉमिक्स से सवाल होता है। हम लोग पढ़ रहे हैं क्या, हम लोग पढ़ रहे हैं पॉलिटी पढ़ रहे हैं, बिहार का पॉलिटी पढ़ रहे हैं, और इसमें ये टर्म आ रहा है। आप बात समझ रहे हैं, आप इकोनॉमिक्स की बात यहाँ आती है, वो इकोनॉमिक्स और पॉलिटी दोनों में आता है। जब इकोनॉमिक, देखिए कहने का मतलब कोई भी सब्जेक्ट करना कोई एकदम स्पेसिफिक नीच नहीं होता है कि वो वहीं पे पूछा जाएगा। जब पूछा जाएगा तो वो होता है कि आप किस उसके कौन से एस्पेक्ट को देख रहे हैं। तो हम लोग उसके पॉलिटिकल एस्पेक्ट को दे रहे देख रहे हैं पंचायती राज को, तो यहाँ पे हमने जिक्र कर लिया। अगर हम उसके इकोनॉमिक पावर की बात करेंगे तब भी हम लोग जिक्र कर लेंगे, इकोनॉमिक्स में जिक्र कर लेंगे, ठीक है। तो आपको कोरिलेट करना है कि कितने किसी भी टॉपिक के किसी भी सब्जेक्ट मैटर के कितने एस्पेक्ट्स हो सकते हैं और उस सारे एस्पेक्ट को हम लोग को देखना। मैं वही चाहता हूं कि उस एंगल तक ले जाना चाहूँ जो मेरा अपना सोचने का तरीका है, जिससे रिजल्ट होता है। चलिए, सिफारिशों के आधार पर बलवंत बिहार पंचायती राज अधिनियम के संशोधन किया गया तथा उसके सुधारों सुझावों की स्वीकृत कर बिहार में पंचायती राज त्रिस्तरीय लागू की गई। तो बलवंत राय मेहता ने ना तीस लेवल अशोक उस, उसको हम लोग बाद में देखेंगे। बलवंत राय मेहता ने ना थ्री टायर स्ट्रक्चर रिकमेंड किया था पंचायत के स्तर पर, पंचायत समिति और जिला परिषद के स्तर पर। तो आप लोग तो जानते हैं वोट यही देते हैं, पंचायत ग्राम पंचायत में देते हैं और पंचायत समिति को देते हैं और जिला परिषद को देते हैं वोट। उसके बाद सर्वप्रथम बिहार पंचायत समिति एवं जिला परिषद उन्नीस सौ इकसठ के तहत अस्तित्व में, जिसके सत्रह फरवरी उन्नीस सौ बासठ में कानून दर्ज किया गया। पंचायत बिहार पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ नाइन्टी थ्री भारतीय संविधान के तिहत्तरवें संविधान संशोधन नाइनटीन नाइन्टी टू के तहत पंचायती राज व्यवस्था की राज्य व्यवस्था को संविधान की ग्यारहवीं सूची में डाला गया। ये इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है कि पंचायती राज अधिनियम, पंचायती राज एक्ट जो था उसको संविधान के कौन से सूची में ऐड किया गया है, तो इलेवेंथ शेड्यूल में ऐड किया गया, सूची मतलब शेड्यूल में ऐड किया गया है। और वो कौन से संविधान के अमेंडमेंट से, तो तिहत्तरवें संविधान के अमेंडमेंट से। तो बिहार का पॉलिटिक्स के साथ हम लोग इंडिया का पॉलिटिक्स भी देखते चल रहे हैं, जो इससे कनेक्टेड है, जहां पे टॉपिक आ रहा है, हालांकि उसका डिटेल देखेंगे। इसमें से उनतीस विषय हैं, सब्जेक्ट कितने हैं, उनतीस हैं, जिसका वर्णन अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस जी के तहत की गई है। और ये जी और एच का भी कॉन्सेप्ट याद रखेंगे, बहुत कंफ्यूज करता है। जब आप नगर निगम की बात करेंगे, नगर पंचायत की बात करेंगे, तो ये एच और जी का कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, जो हम लोग पॉलिटिकल साइंस में देखेंगे। याद रखेंगे अनुच्छेद twenty four, two forty three G है पंचायती राज में, और इसमें उनतीस विषय है, याद रखेंगे। पॉलिटिक्स में हम लोग जाके पढ़ेंगे, पॉलिटिकल साइंस में। के तहत की गई। इसी संदर्भ में राज्य में पंचायती राज व्यवस्था की संरचना का अधि अधिकारी प्रभाव बनाने हेतु बिहार पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे पारित किया गया तथा पंचायती राज व्यवस्था के अंतर्गत त्रिस्तरीय प्रशासनिक व्यवस्था, वही त्रिस्तरीय ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और आपका क्या हो गया, जिला परिषद। तो चलिए इसके अलावा क्या है, ग्राम सभा न्यूनतम संख्या ग्राम सभा के लिए कितनी होनी चाहिए, दो सौ पचास होनी चाहिए, ये याद रखेंगे, ठीक है ना। उसके बाद इसमें कुछ खास याद रखने लायक है नहीं, लेकिन फिर भी इक्कीस वर्ष होना चाहिए कम से कम आयु। और प्रधान कौन होता है, मुखिया जी, आप लोग सब जानते हैं, पाँच साल के लिए होता है। और बिहार पंचायती राज अधिनियम दो हज़ार छह के में संपूर्ण सीटों में से पचास प्रतिशत आरक्षित किया गया है। महिलाओं की भागीदारी बढ़ाने के लिए कितना आरक्षित किया गया, तो पचास प्रतिशत महिलाओं का के लिए सीट ग्राम पंचायत में आरक्षित है। और उसके बाद कुछ खास नहीं, इसमें सवाल नहीं आता है, लेकिन फिर भी चलिए अब हम देखते हैं बिहार का वन स्थिति, बिहार वन स्थिति रिपोर्ट।
तो इसको हम लोग एक एक पॉइंट देख के जाएंगे क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सेंसिटिव टॉपिक है, इसलिए भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। इन्वायरमेंट और फॉरेस्ट से रिलेटेड है तो इसलिए भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो एक एक रिपोर्ट हम लोग देखते हुए चलेंगे। देखिए, वन स्थिति report, status report of forest nineteen, two thousand nineteen के अनुसार बिहार में लगभग तिहत्तर सौ पाँच दशमलव निन्यानवे वर्ग किलोमीटर के वन फैले हुए हैं। ये फिगर भाई याद रखिएगा, याद रखिएगा, याद रखिएगा, याद रखिएगा, क्योंकि मैं फिर से बोल रहा हूँ कि bpsc को प्यार है नंबर से, डेटा से, इसलिए पूछ देगा। जो राज्य के कुल भौगोलिक क्षेत्र का लगभग सात दशमलव सात छः प्रतिशत है, तो हमारे यहाँ मात्र सात दशमलव सात छः प्रतिशत ही क्या है, फॉरेस्ट एरिया है बिहार में, जो कि बहुत कम है। ठीक है, जबकि वृक्षाच्छादन दो हज़ार, दो हज़ार तीन वर्ग किलोमीटर है, जो कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का एक दो दशमलव तेरह है। वृक्षाच्छादन, वृक्षाच्छादन का मतलब होता है ट्री कवरेज। इस प्रकार बिहार के कुल वन वृक्षाच्छादन लगभग तिरानवे सौ आठ दशमलव निन्यानवे वर्ग किलोमीटर हो गया। कुल वन वृक्षाच्छादन अगर बात करें, यहाँ पे क्या है कि वन फैले हुए हैं सात दशमलव सात छः में, सात छः में, और अगर वृक्ष की बात करें तो दो हज़ार तीन वर्ग किलोमीटर में फैले हुए हैं। इसको और इसको जोड़ दिए तो इतना फिगर आ गया, तो कुल वृक्षाच्छादन इतने किलोमीटर। वन वृक्षाच्छादन अगर बात करें तो फॉरेस्ट्री कवरेज टोटल बिहार के भौगोलिक क्षेत्र के वनाच्छादन का हिस्सा सेवन पॉइंट सिक्स परसेंट है, जो कि इक्कीस दशमलव सात परसेंट के राष्ट्रीय औसत से बहुत कम है, जाहिर सी बात है। और इसका टारगेट कितना है राष्ट्रीय का, चौबीस, चौबीस परसेंट, तैंतीस परसेंट ले जाना, तो ये ऑलरेडी बहुत कम है नेशनल एवरेज का, नेशनल लेवल का ऑलरेडी एवरेज कम है, और बिहार का तो मत पूछिए, वन, इसका भी वन थर्ड है लगभग। राज्य के वन क्षेत्रों की अधि, अति, अति सघन वन तीन सौ तैंतीस दशमलव तीन तेरह वर्ग किलोमीटर, मध्यम घने, घने बत्तीस सौ अस्सी, माने अति सघन, highly dense, highly dense forest जो है, उसके बाद घने डेंस फॉरेस्ट, उसके बाद खुले ओपन फॉरेस्ट या डेसिडुअस फॉरेस्ट उसको बोलते हैं, इतने क्षेत्र में फैला हुआ है। तो सबसे ज़्यादा कौन सा है भाई देख लीजिए, खुले वाले वन जो है सबसे ज़्यादा है, डेसिडुअस या ओपन फॉरेस्ट बोल दीजिए, और जो उससे कम मतलब डेंस है जो वो बत्तीस सौ अस्सी है, और जो सबसे ज़्यादा डेंस है, बहुत ज़्यादा डेंस है, हाईली डेंस है, वो घना है, वो तीन सौ तैंतीस पॉइंट तेरह वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। शेष क्षेत्र की क्षेत्र की शीर्ष सघनता दस प्रतिशत से कम है, जबकि राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार तैंतीस प्रतिशत होनी चाहिए। तो राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी के अनुसार 33% होनी चाहिए, याद रखेंगे। बिहार का वन क्षेत्र अति सघन, ये डाटा में दे दिया कितना कौन प्रतिशत है, तो कुल योग इतना आपका आ जाता है। तो सबसे ज़्यादा खुला वन है दो तीन दशमलव, ये प्रतिशत वाला फिगर भी थोड़ा देख लीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट है। बिहार देश का कुल वन आच्छादन का मात्र 1.1% है। बिहार में देश के कुल वन आच्छादन का कितना प्रतिशत है, तो मात्र 1.1। बिहार वन स्थिति रिपोर्ट 2019 के अनुसार राज्य बिहार में कुल रिकॉर्डेड वन क्षेत्र 6877 वर्ग किलोमीटर है, ठीक है। और इसका डिटेल यहाँ पे रिकॉर्डेड वन क्षेत्र, आरक्षित वन क्षेत्र 10%, संरक्षित वन क्षेत्र 89 दस और अवर्गीकृत 0.01 और कुल योग आपका 100% हो गया। बिहार में भौगोलिक क्षेत्रफल का 3.4% अभ्यारण्य के अंतर्गत है, तो अभ्यारण्य कितना है, 3.4%, ये याद रखेंगे। और बिहार के कुल 285 आर्द्र भूमि है, जिसका वेटलैंड जिसको बोलते हैं, आर्द्र भूमि वेटलैंड ही होगा, हाँ वेटलैंड होगा, जिसका कुल क्षेत्रफल ये डाटा पूछ देता है कितने वेटलैंड है, कितना हेक्टेयर में है, ये याद रखेंगे। 3992 हेक्टेयर में है। वन स्थिति रिपोर्ट 17 की तुलना में 19 में बिहार के वनावरण में एक जीरो दशमलव एक प्रतिशत का परिवर्तन हुआ है। ये 2019 वाला रिपोर्ट हम लोग पढ़ रहे हैं। सर्वाधिक वन आवरण वाले बिहार के 4 जिले भभुआ में सबसे ज़्यादा है, पश्चिम चंपारण, उसके बाद आता है रोहतास, उसके बाद जम-, जमुई आ जाता है। न्यूनतम वन वाला में जहानाबाद भाई जीरो है, पहले जीरो शुरू होता है, उसके बाद शेखपुरा, अरवल और गोपालगंज आता है। तो न्यूनतम जिलों में ये आता है, सबसे पहले आता है जहानाबाद और लास्ट में आता है गोपालगंज। और अधिकतम में भभुआ पहले है, फिर पश्चिम चंपारण, फिर रोहतास, देख लीजिए एक बार, रोहतास और फिर जमुई। सर्वाधिक वन आवरण वाले प्रतिशत वाले चार मुख्य जिले याद रखेंगे। जमुई प्रतिशत की बात करेंगे तो जमुई पहले आ जाएगा, लेकिन अगर एरिया की बात करेंगे तो भभुआ पहले आएगा। तो ये ध्यान रखेंगे, कंफ्यूज नहीं होना है। जमुई को प्रतिशत में रखेंगे 69.60% है, भभुआ 41 है। और न्यूनतम में प्रतिशत की बात करेंगे तो जहानाबाद एज यूजुअल पहले नंबर पे आएगा और न्यूनतम में बक्सर सबसे नीचे आ, सब मतलब फोर्थ लार्जेस्ट हो जाएगा। बिहार भारत वन रिपोर्ट 2019 के अनुसार जहानाबाद एक ऐसा जिला है जहां वनावरण का क्षेत्र एवं प्रतिशत दोनों जीरो है। तो ये ध्यान रखेंगे, ये सवाल ऐसे पूछ देगा जहानाबाद का में टोटल वन एरिया कितना है, कुछ दशमलव में रहेगा, जीरो में रहेगा, ये उपयुक्त में से कोई नहीं रहेगा, ऐसा ध्यान रखेंगे, क्योंकि आप ऐसा मान के जाएंगे अगर पढ़ के नहीं जाएंगे तो कि जीरो तो हो ही नहीं सकता है, लेकिन होगा। भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2019 में 2017 की तुलना में बिहार के कुछ जिलों में वनावरण में वृद्धि या कमी देखने को मिली है। ठीक है, ये भी सेंटेंस सीधा पूछ देगा, कमी भी है और वृद्धि भी कुछ में देखने को मिली है सत्रह से उन्नीस की, उन्नीस से सत्रह की तुलना में, उन्नीस में सत्रह की तुलना में, वर्ष 2019 में सत्रह की तुलना में बिहार में बांका जिले में सर्वाधिक बीस दशमलव तिहत्तर वर्ग किलोमीटर तथा मुजफ्फरपुर में उन्नीस दशमलव बिरासी किलोमीटर का वन क्षेत्र में वृद्धि हुई है। ये सेंटेंस ही डाल देगा, बोलेगा इसमें कौन सही है, थ्री लाइनर में डाल सकता है। तो याद रखेंगे कि बांका में और मुजफ्फरपुर में बहुत वृद्धि हुई है और कुछ में कम हुआ है, कुछ में ज़्यादा हुआ है। वर्ष 2019 से 17 की तुलना में बिहार में रोहतास में सर्वाधिक तैंतीस दशमलव सतहत्तर वर्ग किलोमीटर तथा गया में चौदह दशमलव सिक्सटी नाइन वर्ग किलोमीटर वन क्षेत्र की कमी हुई है। रोहतास में और गया में कमी हुई है। उसके बाद बिहार में प्रति व्यक्ति वन एवं वृक्षाच्छादन की औसत उपलब्धता 0.01 हेक्टेयर है, ये याद रखिएगा। ये याद रखिएगा मतलब ये सारा पॉइंट्स याद रखने वाली चीज़ है और कोरिलेट करके मैं बार बार बोलता हूँ, याद रखिएगा। वन और वृक्ष आच्छादन राज्य के भौगोलिक क्षेत्रफल का दस दशमलव पंद्रह प्रतिशत तथा देश के वन वृक्ष आच्छादन का एक दशमलव उन्नीस प्रतिशत है। बिहार में राष्ट्रीय उद्यान बारह वन्य जीव अभ्यारण्य राज्य के संरक्षित क्षेत्र नेटवर्क के अंतर्गत आते हैं। अब आइए बिहार के राष्ट्रीय उद्यान एवं वन्यजीवी अभ्यारण्य, ये तेरह है। हालांकि इसको भी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं आ, दूसरे दूसरे वीडियो में, तो आप लोग वो वीडियो देखे होंगे तो आप लोग को याद होगा, नहीं तो फिर से रिपीट मार दीजिए। भीम बांध अभ्यारण्य मुंगेर जिला में उन्नीस सौ छिहत्तर में स्थापना हुआ। गौतम बुद्ध अभ्यारण्य गया जिला में छिहत्तर में हुआ। कांवड़ झील पक्षी अभ्यारण्य बेगूसराय, ये सब इंपॉर्टेंट है, पूछ देता है, सीधा नाम से पूछ देता है, इसलिए याद रखिए। कैमूर वन्य अभ्यारण्य कैमूर सेवेंटी नाइन में, नागी डैम पक्षी अभ्यारण्य जमुई में है एटी सेवन में, नकटी डैम पक्षी अभ्यारण्य जमुई में है एटी सेवन में, नागी नकटी ये दोनों एक ही जगह है, याद रखेंगे। ऐसे मैं थोड़ा सा कनेक्ट कर देता हूँ। पंत राजीव नगर, राजीव नगर नालंदा में सेवेंटी एट में, उदयपुर वन जीवन अभ्यारण्य पश्चिम चंपारण, उदयपुर मतलब राजस्थान मत समझ लीजिएगा, ये पश्चिम चंपारण में है। वाल्मीकि पश्चिम चंपारण अठहत्तर अठहत्तर दोनों है। विक्रमशिला डॉल्फिन भागलपुर में है इक्यानवे में, और बरेला झील सलीम अली अभ्यारण्य वैशाली में संतानवे में है। कुशेश्वर स्थान पक्षी अभ्यारण्य दरभंगा में चौरानवे में है। गोगाबिल पक्षी अभ्यारण्य कटिहार में है। याद रखिएगा सारा का सारा, ये सारा का सारा बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको बार बार वीडियो देखना चाहिए ये चीज़ और बार बार इसको पढ़ना चाहिए, नहीं तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, लेकिन पढ़िए जरूर, इसको याद करके जरूर जाइएगा। एक आध क्वेश्चन पूछेगा ही पूछेगा, इस, इस दस बारह तेरह से एक आध क्वेश्चन रहेगा ही।
इसलिए कुछ भी छूटना नहीं चाहिए, मैं नहीं चाहता कि कुछ भी छूट के आए। तो चलिए आगे चलते हैं। ये खत्म हो गया। उसके बाद आपका डिस्ट्रिक्ट वाइज ये डाटा दिया हुआ है जो हमारे काम का नहीं है। और अब बिहार की प्रमुख योजनाएं, बिहार की प्रमुख योजनाएं वो योजनाएं जो चल रही हैं राज्य में और कुछ उसका कुछ इम्पोर्टेंस है तो हम लोग उसको देखते हुए चलेंगे। बिहार की प्रमुख योजनाएं, हालांकि सारी योजनाओं से तो पूछेगा नहीं, लेकिन जो इम्पोर्टेंट पार्ट है उसको देखेंगे। फिर पद्म पुरस्कार एवं बिहार और खेल और बिहार में पुरस्कार सम्मान, बिहार के चर्चित व्यक्ति, चर्चित स्थान, जो इम्पोर्टेंट चीज़ है उसको हम लोग ओवरलुक, जो इम्पोर्टेंट है उसको देखते चलेंगे, जो कम इम्पोर्टेंट है उसको ओवरलुक करते चलेंगे। मेरे ख्याल से बुक तो आप लोग के पास होगा, आ, नहीं होगा तो ले लीजिएगा, बहुत आसानी से ये बुक मिल जाता है। हमारा पढ़ाने का पर्पस ये है कि आप लोग को कंटिन्यूटी हम मेंटेन करवा दें और समझा दें कि क्या पूछना है, क्या ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्या कम इंपॉर्टेंट है, सवाल किस तरह से पूछेगा, सवाल कैसे समझना है कि क्या पूछेगा, इसमें से कितना पढ़ना है। मेरा पर्पस ये है, मेहनत तो आपको करना ही पड़ेगा। तो चलिए, गंगा जल उदय योजना। गंगा जल उदय योजना बिहार सरकार की एक महत्वाकांक्षी योजना है जिसके द्वारा राजगीर, गया, बोधगया और नवादा के लोगों को शुद्ध पेयजल उपलब्ध कराना है। ये कौन सा भाई है? उदय योजना, गंगा जल उदय योजना महत्वाकांक्षी योजना है बिहार का, जिसमें पर्पस क्या है, ये चार जिले के, चार जगह के लोगों को, राजगीर, गया, बोधगया और नवादा के लोगों को शुद्ध पेयजल उपलब्ध कराना है। ये चार जगह के लोगों को उपलब्ध कराना है, यह ध्यान रखेंगे, ठीक है। उसके बाद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा 6 अक्टूबर 2021 को इसके कार्यों की समीक्षा की गई। इसके अनुसार मूल योजना का कार्य मार्च 2022 तक पूरा हो जाएगा, यानी कि अभी इस महीने ये खत्म हो जाएगा। जल वितरण का कार्य जून 2022 तक आरंभ करने का लक्ष्य रखा गया है, मतलब कार्य पूरा हो जाएगा और दर, जल वितरण कार्य जो है वो शुरू हो जाएगा जून 22 तक। मुख्यमंत्री उद्यमी योजना और महिला उद्यमी योजना, मुख्यमंत्री उद्यमी योजना और महिला उद्यमी योजना, ये भाई क्या है, तो ये थोड़ा सा और बड़ा करते हैं। हाँ, मेरे ख्याल से पढ़ने में आसान होता होगा, आप पोर्ट्रेट मोड में मोबाइल में पढ़ सकते हैं, लैपटॉप अगर है तो और अच्छी बात है, लेकिन ठीक है। चलिए, तो शुभारंभ 18 जून 2021 को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा किया गया। उद्देश्य था स्वरोजगार और स्टार्टअप को बढ़ावा देने के लिए पर्पस था मुख्यमंत्री उद्यमी युवा उद्यमी योजना और महिला उद्यमी योजना। इस योजना के तहत युवाओं और महिलाओं को रोजगार के लिए सरकार की ओर से 10 लाख रुपए तक का लोन 50% अनुदान पर मिलेगा। मतलब कि 10 लाख तक का लोन मिलेगा और 50% आपको वापस करना है, 50% आपको सरकार माफ कर, अनुदान दे देगी, ठीक है। इस योजना के तहत मिलने वाले लोन में केवल 5 लाख रुपए चुकाना, वही बात हुआ। यह राशि लाभार्थी को 1% ब्याज के साथ 7 वर्षों के लिए 84 समान किस्तों के माध्यम से जमा करनी होगी। 1% मात्र ब्याज लगना है भाई, इतना कम, इतना ज़्यादा प्रोत्साहन कहाँ मिलता है। लेकिन करने वाले लोग इसको भी नहीं करेंगे, त्रुटि खोजेंगे। तो त्रुटि नहीं खोजना है। देखो, रिसोर्सेज हर के पास कम है, आपके पास पढ़ने के रिसोर्सेज कम है, आपके पास टाइम कम है, आपके पास अच्छे टीचर्स नहीं है, तो हम लोग कोशिश कर रहे हैं ना, हम लोग तो कोशिश कर रहे हैं ताकि आप लोग अच्छा करें। तो रिसोर्सेज की स्कारसिटी हर जगह है। करने वाले लोग एडवर्सिटी में भी कर लेते हैं और नहीं करने वाले लोग सौ फैसिलिटी दे दीजिए तब भी नहीं करते हैं। इतना ज़्यादा फैसिलिटी दिया जा रहा है उद्यमिता को बढ़ाने के लिए, इंटरप्रेन्योरशिप को इंकरेज करने के लिए सरकार कर रही है। इसमें लोगों को आगे आना चाहिए और 18 से 50 बहुत लंबा रेंज है, 18 से 50 साल तक के आदमी को ये मिलेगा। बाल हृदय योजना शुभारंभ 1 अप्रैल 2021 को किया गया। इस योजना में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने आत्मनिर्भर बिहार के साथ निश्चय योजना टू के लिए सब सबके लिए अतिरिक्त स्वास्थ्य सुविधा का शुभारंभ किया था। बाल हृदय योजना वही जो आ, हम लोग डिस्कस किए थे पिछले वीडियो में, आप लोग को याद होगा कि अगर कोई बच्चा जन्म से ही हृदय में उसके छेद है तो उसकी इलाज पूरा सरकार खर्चा उठाएगी। बाल हृदय योजना ये है। दूसरा कंफ्यूज नहीं होगा कि प्यार वार ज़्यादा करना है बच्चा को, ऐसा नहीं है कि प्यार ज़्यादा करना है बच्चा को, वो हृदय मतलब दिल की बात की जा रही है, हार्ट की बात की रही है। उद्देश्य हृदय में छेद वाले बच्चा निःशुल्क उपचार होगा। गरीब कल्याण रोजगार अभियान शुभारंभ हुआ 20 जून 2021 को। ये सारा रिसेंट का है इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है, जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा बिहार के खगड़िया जिले के तेल्हार गांव से शुरू किया गया। गरीब कल्याण रोजगार योजना याद रखिए, खगड़िया जिले के तेल्हार गांव से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा शुरुआत किया गया, इसलिए ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। प्राइम मिनिस्टर के द्वारा शुरू किया गया इसलिए नहीं होता है। बिहार की योजना में अगर आपसे पूछा जा रहा है कि ये योजना गरीब कल्याण रोजगार योजना बिहार में कहाँ शुरू किया गया और किसके द्वारा, तो आपको मुख्यमंत्री जनरली दिमाग में आएगा, क्योंकि ये बिहार में शुरू हुआ है, यानी स्टेट में शुरू हुआ है, लेकिन यहाँ पे ध्यान रखेंगे प्राइम मिनिस्टर किए हैं और वो खगड़िया जिला के तेल्हार गांव से किए हैं। <clears throat> सॉरी। उद्देश्य क्या था? कोविड नाइन्टीन के प्रकोप के मद्देनजर गांवों में लौटने वाले प्रवासी कामगारों के लिए रोजगार एवं आजीविका के लिए के अवसरों को बढ़ावा देना। हम्म ये देखिए जबरदस्त, यह अभियान बिहार के बत्तीस जिलों में लागू है। घर तक फाइबर योजना 2020, 21 सितंबर 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, नहीं आ रहा है, एक मिनट, जबरदस्त स्कीम है भाई, जिसके पास भी अगर मौका है लगा लो, ये लगा लो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मुझे तो मौका मिलेगा मैं लगा लूंगा फटाक से गांव में। 21 सितंबर 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा बिहार से लॉन्च किया गया घर तक फाइबर योजना लॉन्च किया गया और पैंतालीस हजार नौ सौ पैंतालीस गांवों को इंटरनेट की सुविधा से जोड़ा जोड़ना है इसका लक्ष्य, और चौदह हजार करोड़ इसका लागत है। और विभाग कौन सा है ये? तो ये है इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मंत्रालय। अच्छा, बाल सहायता योजना, बाल सहायता योजना और बाल हृदय योजना कंफ्यूज नहीं होना है, दोनों अलग अलग चीज है। शुभारंभ 30 मई 2021 को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा इस योजना के माध्यम से सभी बच्चों के बच्चे जिनके माता पिता की मृत्यु कोरोना वायरस के संक्रमण के कारण हुई, उन्हें 18 वर्ष तक पंद्रह सौ रुपये प्रति माह की आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी। कितने वर्ष तक? 18 वर्ष तक। ये 30 मई 2021 को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा लॉन्च किया गया। ये बाल सहायता योजना है।
इसके अलावा यह सभी बच्चे जिनके अभिभावक नहीं हैं उनके देखभाल बाल गृह के में की जाएगी तथा ऐसे अनाथ बच्चों बच्चियों का कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालयों में नामांकन कराया जाएगा। ये याद रखेंगे, कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय जो है लड़कियों के लिए है और बालिका विद्यालय है तो लड़कियों के लिए ही है आवासीय विद्यालय, तो लड़कियों का उसमें एडमिशन करवाया जाएगा और लड़कों का बाल गृह में करवा रख रख के देखभाल किया जाएगा। मुख्यमंत्री वृद्धा सृजन वृद्धाजन पेंशन योजना शुभारंभ एक अप्रैल 2019 को हुआ था। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा इस योजना के अंतर्गत 60 से उनासी वर्ष के आयु के विद्याजन वृद्धजनों को सरकार के द्वारा चार सौ रुपये महीना, अस्सी से ऊपर के आयु को पाँच सौ रुपये प्रति महीना धनराशि प्रोवाइड की जाती है। अगर कोई व्यक्ति 60 वर्ष से पहले किसी सरकारी नौकरी में था तो उसे इस योजना का के लिए अयोग्य माना जाएगा। यानी कि जो रिटायर्ड लोग हैं उनके लिए नहीं है, जो जो बेरोजगार हैं या फिर ऐसा बोलिए कि जो मतलब खेतीबाड़ी करते हैं उनके लिए है ये। आ, मतलब जिनको फाइनेंशियल सपोर्ट नहीं है, पेंशन मिलता है, जो लोग रिटायर होते हैं उनको पेंशन मिलता है, तो उनके लिए सपोर्ट की जरूरत नहीं है, सरकारी नौकरी में थे तो। संपत्ति स्वामित्व योजना शुभारंभ 24 अप्रैल 2020 को हुआ था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से बिहार में किया गया। इस योजना का प्रथम तहत ग्रामीण क्षेत्रों में भूमि का सर्वे होगा। ग्रामीण क्षेत्रों में भूमि का संपत्ति स्वामित्व योजना, एसेट ओनरशिप स्कीम, ग्रामीण क्षेत्र के भूमि का सर्वे होगा तथा मैपिंग के की जाएगी। फिर लोगों को उसकी संपत्ति, जमीन और मकान का एक प्रॉपर्टी कार्ड दिया जाएगा जिसमें उसकी जमीन से संबंधित पूरी जानकारी होगी। बिहार पत्रकार सम्मान योजना दोबारा हम तेरह फरवरी 2019 को, हालांकि ये पीछे की है तो बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन तब भी एक बार नाम देखते चलते हैं। कभी कभी क्या होता है कि बीपीएससी को बहुत पुराना पूछ देता है। हालांकि हम लोग जो करंट अफेयर्स डिस्कस कर रहे हैं मोटा मोटी बीस से कर रहे हैं, बीस लास्ट ट्वेंटी ट्वेंटी से, लेकिन फिर भी एक बार देख लेते हैं। प्यार का पौधा अभियान पटना में बिहार सरकार के पर्यावरण विभाग द्वारा किया गया, पर्यावरण की सुरक्षा के लिए किया गया, ठीक है। और इस हम्म जल जीवन हरियाली आप लोग सब लोग जानते हैं, बहुत फेमस क्या बोलते हैं फ्लैगशिप फ्लैगशिप स्कीम है बिहार गवर्नमेंट का। और शुभारंभ इसका 26 अक्टूबर 2019 को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा गांधी जयंती के 150वें वर्षगांठ पर लॉन्च किया गया था। और इसके अंतर्गत पेड़ों को लगाने के लिए छोटे तालाब, कुआं बनाने का कार्य करना का योजना का लक्ष्य है। ये पूरे अभियान में बिहार सरकार द्वारा जल जीवन हरियाली योजना 2021 में साल 2022 तक पूरे देश में चौबीस हज़ार पाँच सौ चौबीस हज़ार पाँच सौ चौबीस करोड़ रुपये खर्च खर्च आएगा। राज्य में हर रह रहे किसानों को सरकार पचहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये की सब्सिडी मद राशि के रूप में प्रदान करेगी, जिससे उसे तालाब, कुआं, खेतों की सिंचाई कार्य में दिक्कत नहीं हो। उसके बाद बिहार स्वयं सहायता भत्ता योजना 2020 में ये लागू किया गया। इसमें इसका उद्देश्य है बेरोजगार छात्रों को आर्थिक सहायता प्रदान करना। इसको एक हज़ार रुपया दिया जाएगा। इक्कीस से पैंतीस साल आयु होनी चाहिए तथा परिवार में तीन लाख से कम इनकम होनी चाहिए, यानी कि परिवार का इनकम तीन लाख से कम होगा तो हर महीना इक्कीस से पैंतीस साल के आयु के छात्रों को ये सहायता मिलेगी। Bihar S T S C उद्यमी योजना, इस तरह का स्कीम जनरली पूछता नहीं है। शुरुआत चार अगस्त 2018 को हुआ था, बहुत पुराना स्कीम है। इसमें एस सी एस टी की मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना 2000 अप्रैल 2018 को ये लॉन्च किया गया था, ठीक है ना। इसमें कन्या भ्रूण हत्या को रोकना, लिंग अनुपात के में वृद्धि करना, शिशु मृत्यु दर को कमी लाना, लड़कियों की पढ़ाई लिखाई में बढ़ावा देना, ये सब चीज़ें इसमें था। उसके अलावा मुख्यमंत्री निश्चय एवं स्वयं सहायता भत्ता दो अक्टूबर 2016 को ही लॉन्च किया गया था। ये 20 से 25 साल के युवाओं को एक हज़ार रुपया देना था, यानी कि यहाँ पे था बिहार स्वयं सहायता भत्ता योजना, जिसमें 2020 में लॉन्च किया गया, वो इक्कीस से पैंतीस साल के बच्चों को देना था, लोगों को देना था, और यहाँ पे 20 से 25 साल के लड़कों को देना था जो अनएम्प्लॉयड है, ठीक है। और बिहार स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड जो अक्टूबर 2016 को, 2 अक्टूबर 2016 को लॉन्च किया गया, इसमें पढ़ने के लिए हायर स्टडी के लिए चार लाख तक का ऋण दिया जाता था। और कुशल युवा योजना जो है ये भी 2016 में लॉन्च हुआ था। उसके बाद मुख्यमंत्री कन्या सुरक्षा योजना 2008 में लॉन्च हुआ था। ये सब बहुत पुराना स्कीम है, तो ये सब बहुत पुराना स्कीम करंट अफेयर्स में पूछेगा नहीं, इनफैक्ट जीके में भी नहीं पूछेगा। विधवा पेंशन योजना पाँच सौ रुपये प्रति माह, मुख्यमंत्री ग्राम परिवहन योजना पचास परसेंट सब्सिडी पर प्रदान की जाएगी इस योजना के तहत। ये सब पुराना मुख्यमंत्री कन्या विवाह योजना, इस इस योजना के तहत अठारह इक्कीस साल का उम्र का जो जिक्र किया गया है। और सारा स्कीम चलाया गया है जिससे सोशल रिफॉर्म हुआ है बिहार में, जो बच्चियां आज स्कूल में जाने लगी हैं, जो इनरोलमेंट रेशियो जो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। अभी आप देखिए सर्वे आएगा, जब आ, सेंसस आएगा तो आपको ड्रास्टिक इंप्रूवमेंट दिखेगा। मुझे तो लड़का लगता है कि लड़कों से ज़्यादा लिटरेसी रेट लड़कियों में हो, आ जाएगी, मुझे ऐसा <laughs> लगता है। अच्छी अच्छा इंडिकेशन है, ऐसा होना चाहिए, लेकिन मुझे ऐसा लगता है जिस तरह सरकार एग्रेसिव है कि हाफ पॉपुलेशन को बहुत आगे लेके जाना है, हर तरह से रिजर्वेशन दे के, चाहे जैसे भी हो, स्कीम एकदम ट्रांसफॉर्मेशनल स्कीम सब ला के बिहार में ग्रोथ का काम किया जा रहा है। मुख्यमंत्री बालिका प्रोत्साहन योजना, इसमें दस हज़ार दिया गया, फिर पच्चीस हज़ार किया गया, फिर पचास हज़ार किया गया। मुख्यमंत्री नारी शक्ति सशक्तिकरण के लिए था ये। उसके बाद सिविल सेवा प्रोत्साहन योजना, इसमें एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्टर में शामिल होने के लिए, इसमें प्रोत्साहन करने के लिए ये सब चीज़ें स्कीम लाई गई थी। मुख्यमंत्री फसल सहायता योजना, इसमें ये भी पुराना स्कीम है सारा। पीड़ित प्रतिकार योजना, समेकित बाल विकास योजना, ये सारा पुराना स्कीम है, मैं पढ़ नहीं रहा हूँ। मुझे लगता है कि ये पीटीए पॉइंट ऑफ व्यू से, हालांकि ये जानकारी होनी चाहिए, एक नज़र तो आपका नज़र जाना ही चाहिए, लेकिन मुझे लगता है कि ये बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, इसलिए मैं इसको स्किप कर रहा हूँ। क्योंकि पीटी का क्या होता है ना, पीटी कोई भी एग्जाम होता है पीटी का, तो उसका ये लेवल ही नहीं होता है कि क्या नहीं पूछेगा, वो सब कुछ पूछ सकता है। अब आपको डिसाइड करना है कि क्या पूछने का चांस कम है, आप सिर्फ चांस ले सकते हैं किसके पूछने का चांस कम है। पढ़ने के लिए आप तो पूरा ब्रह्मांड पढ़ लीजिएगा तब भी पता चलेगा कि कुछ ना कुछ छूट गया, तो उसमें कैलकुलेटेड रिस्क लिया जाता है। तो इसीलिए पीटी को कहा जाता है कि एक्सटेंसिव स्टडी किया जाता है कि बहुत सारा चीज़ पढ़ लो, और मेंस को कहा जाता है इंटेंसिव स्टडी, कुछ पार्टिकुलर चीज़ों को पढ़ना और बहुत ज़्यादा डेप्थ में पढ़ना है। तो ये सब है। ई समर्थन, कृषि वानिकी, दिव्यांग विकलांग महाध्ययन भोजन योजना, शताब शताब्दी अन्न कलश योजना, उसके बाद मुख्यमंत्री श्रम, ये सब चीज़ें हैं। आप देख सकते हैं, आप लोगों के पास मेरे ख्याल से ये बुक होगी भी, तो आप लोग देख लीजिएगा। इसमें कुछ खास ये स्कीम के बारे में जो है मुझे नहीं लग रहा है कुछ खास है। हुनर योजना, मुख्यमंत्री बागवानी मिशन, ये उतना इम्पोर्टेंट नहीं है। उसके बाद हम लोग आ जाते हैं पद्म पुरस्कार बिहार में, ठीक है। इस पद्म पुरस्कार में बिहार एवं पद्म पुरस्कार दो हज़ार इक्कीस, दो हज़ार इक्कीस की बात करें तो पांच व्यक्तियों को पद्म पुरस्कार मिला और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ से आपका सवाल बनेगा। तो रामचंद्र मांझी कला संस्कृति में मिला, रामविलास पासवान को पद्म भूषण मिला था, याद रखिएगा विभूषण नहीं, पद्म भूषण मिला था मरणोपरांत, और चार अन्य को पद्मश्री मिला था। दुलारी देवी कला में, डॉक्टर दिलीप कुमार चिकित्सा में, मृदुला सिन्हा कला और साहित्य में। तो कला और साहित्य में एक, चिकित्सा में एक, कला में एक, कला संस्कृति में एक। ये भी पूछ देता है कि मृदुला सिन्हा को किस क्षेत्र में मिला, तो कला संस्कृति में मिला। दिलीप कुमार को किस क्षेत्र में मिला, तो चिकित्सा में मिला। दुलारी देवी को किस में मिला, तो कला में मिला। और रामचंद्र मांझी को कला संस्कृति में मिला। रामविलास पासवान को सोशल सोसाइटी के लिए काम करने के लिए मिला था। तो ये पांच लोग <clears throat> सार्वजनिक मामलों हो गया ना में योगदान के लिए मरणोपरांत पद्म भूषण से सम्मानित किया गया। तो ये पांच नाम भाई याद कीजिएगा, एकदम कंठस्थ याद रहना चाहिए, ठीक है। अब इसमें से ना नाम दे देगा, चार नाम दे देगा, कह देगा कि किसको मिला। अब आप कंफ्यूज होते रहिएगा, इसलिए चारों याद रहना चाहिए, नहीं तो गलती करके आइएगा। ये भी कह देगा कि इनमें से किसको नहीं मिला, ठीक है। तो ये तीन में से कोई तीन एक नाम दे देगा और उसमें से एक ऐसा नाम डाल देगा जिसमें नहीं मिला। अच्छा, वैसा दो नाम डाल देगा, तो आपको ये पांच याद रखेगा, तो वो दो डाले पांच डाले उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। ये पांच याद रखिएगा, रामचंद्र मांझी, दुलारी देवी, डॉक्टर दिलीप कुमार और मृदुला सिन्हा याद रखिएगा, रामविलास पासवान याद रहेगा। और एक लेवल मैं और ऊपर जाता हूँ, क्वेश्चन सोचने वाले का थॉट पैटर्न के बारे में मैं एक लेवल और ऊपर जाता हूँ, वो ये कि रामचंद्र मांझी को कला संस्कृति में कौन सा स्टेटमेंट इसमें सही है? रामचंद्र मांझी को कला कला के क्षेत्र में मिला, दुलारी देवी को कला संस्कृति में मिला, दिलीप कुमार को चिकित्सा में मिला, मृदुला सिन्हा को सामाजिक कार्यों के लिए मिला। कौन सही है भाई इसमें? दिलीप कुमार को चिकित्सा में मिला, खाली यही सही है, बाकी सब गलत है। तो आपका एक ऑप्शन हो जाएगा। लेकिन मान लीजिए कि यही पूछ दिया कि दुलारी देवी को कला के लिए मिला, चिकित्सा के लिए डॉक्टर दिलीप कुमार को मिला, रामचंद्र मांझी को सामाजिक कार्य के लिए मिला और रामविलास पासवान को कला संस्कृति के मिला। अब दो सही हो गया और दो गलत हो गया, तो क्या आंसर हो जाएगा? पांचवा ऑप्शन। देखिए सोचने का तरीका आपको दिखना पड़ेगा, इसीलिए मैं बोलता हूँ वीडियो स्किप मत कीजिए। मैं कब किस वीडियो में किस पॉइंट ऑफ टाइम पे मैं किस चीज़ किस तरह से एक्सप्लेन करूंगा मुझे कुछ पता नहीं होता है, इसलिए वीडियो पूरा देखिए, स्किप मत कीजिएगा। <clears throat> चलिए, तो रामविलास खगड़िया के दलित परिवार के पाँच जुलाई उन्नीस सौ छियालीस में जन्मे थे, पाँच दशकों तक रहे थे। और वो ये इंपॉर्टेंट है, कभी कभी पूछ देता है, मतलब 2021 का ये बात है और तो ये पूछ देता है, इसलिए याद रखेंगे कि पाँच दशकों में रामविलास पासवान नौ बार लोकसभा जीते थे और दो बार राज्यसभा सांसद रहे थे। छियानवे से अंठानवे तक भारत के रेल मंत्री रहे थे। उनहत्तर में पहली बार सोशलिस्ट पार्टी के विधायक बने थे। सतहत्तर में पहली बार हाजीपुर से लोकसभा सांसद बने थे। आठ अक्टूबर 2020 को चौहत्तर साल की आयु में केंद्रीय मंत्री उपभोक्ता मंत्री के पद पर रहते हुए उनका निधन हो गया। तो यह ध्यान रखेंगे कि नौ बार वो लोकसभा का सदस्य, भाई पैंतालीस साल तक वो बंदा <laughs> लोकसभा का सदस्य था। लोग आप नौकरी करने जाओगे तो कितना साल नौकरी करोगे, उसके बाद दो बार राज्यसभा के सदस्य रहे, मतलब कितना ज़्यादा वो लोग काम किया है। हाँ, उन्नीस सौ सतहत्तर में पहली बार हाजीपुर से लोकसभा सांसद बने थे। ये इंपॉर्टेंट है कि उन्नीस सौ सतहत्तर में पहली बार हाजीपुर से हाजीपुर लोकसभा सीट से सांसद बने थे। उसके बाद आठ अक्टूबर 2020 को सतहत्तर चौहत्तर साल की आयु में इनकी मृत्यु हो गई। उस समय वो उपभोक्ता उपभोक्ता मामले के मंत्री पद पर थे, जो सेंट्रल में थे, और उनको मिला पद्म भूषण अवार्ड। <clears throat> अब रामचंद्र मांझी के बारे में देख लेते हैं। रामचंद्र मांझी, हाँ, श्री रामचंद्र मांझी बिहार के कला संस्कृति के योगदान के लिए पद्म श्री सम्मानित किया गया। यह उन्नीस सौ पच्चीस में छपरा जिले के तूजापुर गांव के एक दलित परिवार में जन्मे रामचंद्र मांझी ने लोक रस को जन जन तक पहुंचाने का काम किया है। कला संस्कृति में इनको मिला है और उन्नीस सौ पच्चीस में जन्म हुआ था छपरा जिला के तूजा गांव में। <coughs> सॉरी, तो वहां तक ये अच्छा भिखारी ठाकुर की परंपरा को जीवंत रखने का श्रेय इन्हें जाता है। भिखारी ठाकुर की परंपरा को जीवंत रखने का श्रेय इनको जाता है, किनको जाता है? रामचंद्र मांझी को। और इन्हें 2017 में संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार सम्मानित से सम्मानित किया जा चुका है। दुलारी देवी मिथिला पेंटिंग से संबंधित है। चित्रकार सुश्री दुलारी देवी का कला क्षेत्र में योगदान के लिए पद्म पुरस्कार दिया गया। मिथिला कला पेंट में एक मास्टर पेंटर एक मास्टर पेंटर एवं प्रशिक्षक दुलारी देवी को एक कला शिक्षक बनने का एक लंबा सफर तय किया। तो मिथिला पेंटिंग से संबंधित है। भिखारी ठाकुर के <clears throat> परंपरा को जीवंत रखने में रामचंद्र मांझी ने सहयोग किया और रामविलास पासवान पॉलिटिक्स सिस्टम में मतलब सामाजिक मामलों में योगदान के लिए उनको पद्म भूषण मिला, विभूषण नहीं, याद रखेंगे। और 2013 में इनको, अच्छा 2017 में इनको मिला था रामचंद्र मांझी को। बोल देगा कि कौन सा सवाल सही है, कौन सी ए, कौन सा इसमें सेंटेंस सही है, और इसमें से इसमें से कोई एक सेंटेंस दे देगा। रामचंद्र मांझी को पद्म भूषण मिला जो कला संस्कृति के क्षेत्र में मिला, और वो <clears throat> 2018 में संगीत नाटक अकादमी अवार्ड दिया, तो ये गलत हो गया, तो ये ध्यान रखेंगे, इस तरह से भी देता है। तो ये पॉइंट्स आपको सारा का सारा याद रहना चाहिए। मधुबनी जिला के रांटी गांव में एक मछुआरा परिवार में जन्मी दुलारी देवी है। रांटी गांव में मधुबनी जिला के, ये छपरा जिला के, रामचंद्र मांझी छपरा जिला के हैं, और रामविलास पासवान जो हैं वो आपका खगड़िया के एक दलित परिवार से <clears throat> बिलोंग करते हैं। अच्छा, अब आते हैं, हाँ, विदेशी कला प्रेमी गीता बुल्फा ने इसके जीवन का एक सचित्र किताब फ्लोइंग माई पेंट ब्रश के नाम से प्रकाशित किया। फ्लोइंग माई पेंट ब्रश के नाम से प्रकाशित किसके बारे में किया गया है? तो ये दुलारी देवी के बारे में किया गया है। डॉक्टर दिलीप कुमार चिकित्सा के क्षेत्र में इनका योगदान रहा है और पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। ये 26 जून 1926 को बांका जिले में पैदा हुए थे और तिरानवे वर्षीय डॉक्टर बिहार के भागलपुर जिले में पीरपैथी प्रखंड के शेरवाड़ी गांव के में दवाइयाँ देते हैं। इन्हें तकरीबन 68 साल से लाखों गरीबों को मुफ्त एवं कईयों को मामूली पैसा लेकर इलाज किया है। उन्नीस सौ अठारह सौ नहीं, उन्नीस सौ अस्सी के दशक में इन्हें भारत सरकार से काफ़ी पहले रूस से पोलियो वैक्सीन आयात करने के लिए जाना जाता था। लोग को मुफ्त टीका लगाया जाता था। सुश्री मृदुला देवी, सुश्री मृदुला ये किस क्षेत्र से हैं? भागलपुर क्षेत्र से, बांका <clears throat> में पैदा हुए थे। और सुश्री मृदुला सिन्हा, सुश्री मृदुला सिन्हा को कला और साहित्य के क्षेत्र में योगदान के लिए मरणोपरांत पद्मश्री मिला है। सुश्री मृदुला सिन्हा को मरणोपरांत मिला है, ध्यान रखेंगे। गोवा के पूर्व राज्यपाल मृदुला सिन्हा का जन्म गोवा के पूर्व राज्यपाल, ये पहले राज्यपाल थे गोवा के, 27 नवंबर 1942 को बिहार के मुजफ्फरपुर में हुआ था। ठीक है, उन्होंने अपने जीवन का 46 साल से अधिक जीवन काल में 46 से अधिक पुस्तकें लिखी, जिनकी जिनमें जियो मेहंदी के रंग, नई देवरानी या घरवास शामिल है। ये सब उनके लिखी हुई कृति है। 18 नवंबर 2020 को 78 वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया। तो इन लोगों को मिला है पद्म श्री पद्म भूषण अवार्ड, जो बिहार में योगदान कर रहे हैं उनमें से पांच लोग हैं। फिर से मैं एक बार समरी कर देता हूँ। रामविलास पासवान सामाजिक कार्यों के लिए मिला है, राम रामचंद्र मांझी इनको कला संस्कृति के लिए, दुलारी देवी कला के लिए, दिलीप कुमार चिकित्सा के लिए, डॉक्टर दिलीप कुमार और मृदुला सिन्हा कला और साहित्य के लिए मिला है। उसके बाद ये 2021 का पद्म पुरस्कार है। अभी 2020 का पद्म पुरस्कार बिहार की आठ व्यक्तियों को पद्म पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया। इनमें से एक को पद्म भूषण और सात को पद्मश्री मिला। 2021 में एक को पद्म भूषण मिला और चार को पद्मश्री मिला और 2020 में मिला था एक को पद्म भूषण मिला था और सात को पद्मश्री मिला था। तो जॉर्ज फर्नांडिस को पद्मश्री मिला था, <coughs> पद्म भूषण मिला था, वो मरणोपरांत मिला था। शांति जैन कला, श्याम सुंदर शर्मा कला, डॉक्टर शांति राय चिकित्सा और विमल कुमार जैन समाज सेवा, रामजी सिंह समाज सेवा। देख लीजिए आप लोग इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, स्क्रीनशॉट लेके भी याद कर लेंगे अगर बुक अवेलेबल आपके पास नहीं हो तो। आ, श्याम सुंदर सिंह, एक मैं थोड़ा सा छोटा कर दूँ ताकि पूरा ब्लॉक आ जाए इसमें, बस ठीक है। तो ये मिला रामजी सिंह समाज सेवा भागलपुर, वशिष्ठ नारायण सिंह समाज सेवा बसंतपुर भोजपुर जिला और सुजाह के गुहा समाज सेवा पटना। समाज सेवा में एक दो तीन चार, चार लोगों को समाज सेवा मिला। लोक सेवा में जॉर्ज फर्नांडिस को और <coughs> कला में दो लोगों को मिला, एक को चिकित्सा में डॉक्टर शांति राय को मिला 2020 के लिए। तो ये पद्म पुरस्कार बिहार में हो गया। इसमें आप लोगों को जो याद करने वाली चीज़ है लगभग सब कुछ दिमाग में रहना चाहिए और ऐसा ये नहीं है कि इसमें रटने वाली बात है। आप लोग इसको थोड़ा ध्यान से देखेंगे तो आपके दिमाग में ये रहेगा, याद रहेगा, दोनों का दोनों याद रहेगा। तो ध्यान रखेंगे इसमें आठ और 2021 वाला में पाँच लोगों को मिला और दोनों का दोनों इंपॉर्टेंट है। अब खेल एवं बिहार, अब बिहार के संदर्भ में चूंकि बिहार का जीके हम लोग देख रहे हैं तो सारा कुछ बिहार के संदर्भ में हम लोग देख रहे हैं। Tokyo para Olympic, para Olympic आप लोग जानते होंगे पैरा ओलंपिक कैसे होता है। तो बिहार के दो पारा एथलीट जो डिसेबल्ड लोग होते हैं तो उनके लिए जो ओलंपिक का गेम ऑर्गेनाइज किया तो उसका पैरा ओलंपिक बोलते हैं। टोक्यो पैरा ओलंपिक में भाग लिया जिसमें से मोतीपुर के मुजफ्फरपुर के शरद कुमार, वैशाली के प्रमोद भगत शामिल है। शरद कुमार और प्रमोद भगत भगत शामिल है। पैरा ओलंपिक में बिहार में बिहार से भाग लिए, वो एक वैशाली के थे और दूसरा मोतीपुर मुजफ्फरपुर के थे। शरद कुमार ऊंची कूद में 31 अगस्त 2021 को पुरुषों के 1.83 मीटर की ऊंची कूद टी फोर्टी टू प्रतिस्पर्धा में कांस्य पदक जीता। तो ये इंपॉर्टेंट है। शरद कुमार किस क्षेत्र में भाग लिए थे? ऊंची कूद में, पारा ओलंपिक में, टोक्यो पारा ओलंपिक में और कांस्य पदक जीता। उसके बाद प्रमोद भगत बैडमिंटन में, तो ये भी पूछता है किस सेक्टर में, तो ये बैडमिंटन में।
प्रमोद भगत बैडमिंटन मौजूदा विश्व चैंपियन शटलर प्रमोद मौजूदा विश्व चैंपियन शटलर प्रमोद भगत ने टोक्यो पैरा ओलंपिक में पुरुष एकल एसएल थ्री वर्ग के ऐतिहासिक स्वर्ण पदक जीता। भरत भगत ने शिखर मुकाबले में ग्रेट ब्रिटेन के डेनियल बेथेल को हराकर सीधे गेम जीत हासिल की। इन्होंने स्वर्ण पदक जीता था पैरा ओलंपिक गेम में। अब आता है हॉकी। हॉकी खिलाड़ी विवेक सागर को जो टोक्यो ओलंपिक में कांस्य पदक जीतने वाली भारतीय टीम के हिस्सा थे, मतलब टोक्यो में ओलंपिक जो हुआ था उसमें कांस्य पदक जीते थे, उस जो हॉकी टीम जीती थी उसके ये टीममेट थे। इकतीस अगस्त 2021 को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने सम्मानित किया। विवेक सागर बिहार के सिवान जिले के निवासी जो मध्य प्रदेश के लिए खेलते हैं। तो विवेक सागर ये हो गए। उसके बाद क्रिकेट की अगर बात करें तो 18 अगस्त 2018 को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने अपने आवास पर बिहार के खिलाड़ियों को बेहतरी कार्य के लिए सुरेंद्र खन्ना को सम्मानित किया। सुरेंद्र खन्ना भारतीय क्रिकेट टीम के विकेट कीपर बल्लेबाज है। सुरेंद्र खन्ना को प्रथम Asia cricket cup Asia cup cricket प्रतियोगिता उन्नीस सौ चौरासी में man of the match series का खिताब मिला था। क्रिकेट ईशान किशन, ईशान प्रधाव कुमार पांडे किशन बिहार के एक भारतीय क्रिकेटर खिलाड़ी हैं, विकेट कीपर बल्लेबाज हैं ये, और इन्होंने मार्च 2021 में भारतीय क्रिकेट टीम के लिए अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में पदार्पण किया, यानी कि इंडियन टीम में ये मार्च 2021 में एंटर किए और इनका नाम ईशान प्रधान कुमार पांडे किशन है। पूरा नाम याद रखेंगे, ये कभी कभी पूछ देता है इतना लंबा नाम है तो हम लोग तो ईशान किशन से जानते हैं, लेकिन ये पूरा नाम ही याद रखेंगे, कंफ्यूज नहीं होना है। बीच में प्रधान कुमार पांडे। <clears throat> आईपीएल 2020 में मुंबई इंडियंस के लिए खेलते हुए किशन ने शानदार प्रदर्शन किया था। उसके बाद पैरा ओलंपिक खिलाड़ी ममता देवी, अभी देखिए बिहार के राष्ट्रीय महिला पैरा ओलंपिक में खिलाड़ी ममता देवी को पांचवी बार राज्य खेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। ममता देवी को राज्य खेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। ममता देवी रोहतास जिले के सोनवर सोनहर गांव की रहने वाली हैं। इससे पूर्व ममता को 2010, 2013, 2018, 2020 में भी राज्य खेल पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है। तो ये सब चीज़ें याद रखेंगे। अब एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो ये बुक डिसाइड कर सोचता है कि आ, क्या ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो वो भी हम लोग देख लेते हैं। कुछ ज़्यादा लंबा चौड़ा लिस्ट नहीं है और उसके बाद हम लोग आगे बढ़ जाएंगे। हाल ही में ग्रेफलिंग नॉन ओलंपिक कुश्ती के लिए बिहार के तीन रेफरी सुबोध कुमार यादव, रिजवाल उल हक और सुदामा कुमार का चयन हुआ। याद रखेंगे, ग्रेफलिंग नॉन ओलंपिक कुश्ती होता है ये, ठीक है। उसमें तीन बिहार के रेफरी को चुना गया है, रेफरी को चुना गया है, ध्यान रखेंगे, सुबोध कुमार यादव, रिजवाल उल हक और सुदामा कुमार। हाल ही में <coughs> bihar के मधेपुरा जिले के मार्शल आर्ट खिलाड़ी राजमंगल निषाद को भीम पुरस्कार सम्मानित किया गया। राजमंगल निषाद जो मार्शल आर्ट के खिलाड़ी हैं मधेपुरा के, इतने सवाल एक क्वेश्चन से एक लाइन से बन रहा है, ध्यान रखेंगे। भीम पुरस्कार, भीम पुरस्कार पुरस्कार किसको मिला? तो राजमंगल निषाद को मिला। किस खेल के हैं वो? मार्शल आर्ट के हैं। कहाँ के हैं वो? तो मधेपुरा के हैं। तो इतना सारा सवाल बनता है। <coughs> सॉरी, हाल ही में पूर्वी चंपारण के जिला प्रशासन ने रग्बी खेल को गोद लिया है। मतलब कि जिला प्रशासन रग्बी खेल को प्रमोट करेगा, गोद लिया है मतलब खेल को भी प्रमोट किया जा सकता है गोद लेके, तो गोद लिया है। हाल ही में bihar के अंजनी, अंजना कुमारी ने विश्व बैडमिंटन रैंकिंग में 200 रैंकिंग तक पहुंचने वाली bihar की पहली अंजना कुमारी बैडमिंटन के खिलाड़ी है। और ये न्यूज में इसलिए आई क्योंकि ये 200 रैंक के अंदर पहुंच गई, ये bihar की पहली खिलाड़ी हैं। तो सवाल ऐसे सिर्फ नहीं पूछता है कि अंजना bihar की कौन सी खिलाड़ी है जो 200 के अंदर चली गई अंजना कुमारी, ये लिख देगा कि अंजना कुमारी जो विश्व रैंकिंग में 200 रैंकिंग के अंदर पहुंची वो bihar की कौमी खिलाड़ी है, ये भी पूछ सकता है। ठीक है, चाहे bihar से कौन ऐसी प्लेयर है, कौन प्लेयर है जो किस क्षेत्र में 200 से अंदर रैंकिंग, इस तरह से भी सवाल पूछ सकता है। तो सवाल के एस्पेक्ट को ध्यान रखेंगे। 27 जुलाई 2021 को bihar विधानसभा के ने सर्वसम्मति से bihar खेल विश्वविद्यालय विधेयक 2021 को पारित किया। bihar खेल विश्वविद्यालय 2000। हाल ही में bihar के अनुज राज का चयन इंडियन प्रीमियर लीग के मुंबई इंडियन टीम्स के ने नेट बल्लेबाज के रूप में किया गया है। हाल ही में bihar के अनुज राज का चयन इंडियन प्रीमियर लीग आईपीएल के मुंबई इंडियंस टीम में नेट गेंदबाज के रूप में किया गया, नेट पर प्रैक्टिस करने के लिए गेंदबाज के रूप में किया गया है। bihar के छपरा के निवासी एवं द्रोणाचार्य पुरस्कार से सम्मानित हरेंद्र सिंह को अमेरिकी पुरुष हॉकी टीम का मुख्य कोच बनाया गया। अमेरिका के पुरुष हॉकी टीम का मुख्य कोच बनाया गया हरेंद्र सिंह को, जो छपरा के निवासी हैं और पहले उनको द्रोणाचार्य अवार्ड मिल चुका है। तो सवाल ये पूछेगा कि हरेंद्र सिंह को कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट या फिर find out the wrong statement या करेक्ट स्टेटमेंट। मान लीजिए find out the correct statement बोला और बोलेगा कि हरेंद्र सिंह को अमेरिका पुलिस पुरुष हॉकी टीम यानी कि मेल हॉकी टीम के का कोच बनाया गया है, चीफ कोच बनाया गया है, ये सही है आंसर। दूसरा पूछेगा he had got Dronacharya award, ठीक है, ये भी सही है। He belongs to Chhapra district, ये भी सही है। उसके बाद पांचवा ऑप्शन दे देगा कि उसको महिला के लिए, महिला टीम के लिए बनाया गया है, चीफ कोच बनाया गया है, ये गलत हो जाएगा। और पांचवा ऑप्शन तो आप लोगों को सबको पता है, तो इसमें से क्या आंसर हो जाएगा, पांचवा ऑप्शन हो जाएगा उपयुक्त में से कोई नहीं और more than one of the above is correct, क्योंकि इस पर तीन तीन आंसर सही है। तो इस तरह से भी सवाल का आंसर करना है, इसलिए मैं बोलता हूँ वीडियो बीच में स्किप नहीं करना है, कंटिन्यूटी मेंटेन करनी है, लगातार बने रहना है। अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपके जर्नी में हम लोग आपको लास्ट मंजिल तक पहुंचा के ही दम लेंगे। लेकिन इसमें आपका सहयोग ये चाहिए कि आप लगातार बने रहिए, कंटिन्यूटी मेंटेन कीजिए, उसको मिस नहीं कीजिए। उज्बेकिस्तान के ताशकंद में आयोजित एशियाई रग्बी अंडर 18 वेंस सेवेंस चैंपियनशिप में बिहार के Aarti Kumari player of the tournament बनी है। <coughs> ये पॉइंट सब क्या है ना कि खेल से क्या पूछा जा सकता है, ये पूछ सकता है, ये सब चीज़ों को याद रखना। देहरादून में आयोजित एक इकतालीसवीं जूनियर, जूनियर राष्ट्रीय तीरंदाजी चैंपियनशिप में बिहार के बेगूसराय के रहने वाले प्रियांश ने दूसरा स्थान हासिल किया। हाल ही में बिहार प्रीमियर लीग के खिताब दरभंगा डायमंड्स ने पटना पायलट्स को 3 विकेट से हरा दिया। दरभंगा ने पटना को हराया। बिहार की श्रेयसी सिंह आईएसएसएफ विश्व कप 2021 में देश के लिए स्वर्ण पदक जीता। श्रेयसी सिंह। पटना का मोइनुल हक स्टेडियम अंतर्राष्ट्रीय स्तर, स्तर का बनाया जाएगा। राजगीर में स्थापित किए जा रहे खेल विश्वविद्यालय में 33% सीट को महिलाओं के लिए आरक्षित। अब खेल विश्वविद्यालय जो विधेयक पास हुआ था, बिहार खेल विश्वविद्यालय विधेयक 2021 जो कि राजगीर में बनाया जाएगा, उसमें 33% सीट महिलाओं के लिए आरक्षित की जाएगी। खेल योजना के तहत बिहार की कुल 10 परियोजनाओं को केंद्र सरकार ने स्वीकृति दी है। खेल के प्रति समर्पित बिहार के वीरपुर के संजीव कुमार झा को बिहार गौरव अवार्ड खेल के प्रति समर्पित बिहार के वीरपुर के संजीव कुमार झा को बिहार गौरव अवार्ड 2019 से सम्मानित किया गया है। बजट 2020-21 में बिहार के कुल 22 जिलों में 145.42 करोड़ रुपए से व्यायामशाला सह खेल भवन बनाने का प्रावधान है। 22 जिलों में बनेगा, ध्यान रखिएगा। जिम्नेजियम बनेगा, <coughs> सॉरी, और <coughs> आपका स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, स्पोर्ट्स भवन बनेगा। नेशनल महिला हैंडबॉल टीम के लिए चुनी जाने वाली बिहार की पहली हैंडबॉल खिलाड़ी नवादा जिले की खुशबू कुमारी बन गई है। बिहार की महिला फुटबॉल खिलाड़ी संजू को वर्ष 2019-20 एआईएफए के लिए फुटबॉल ऑफ द ईयर सम्मान दिया गया। बिहार ओलंपिक संघ 2020-24 के लिए अब्दुल बरी सिद्दीकी अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं। बिहार ओलंपिक 2020-24 के लिए बिहार से जो ओलंपिक का जो रिप्रेजेंटेटिव है उसके अब्दुल बरी सिद्दीकी को बनाया गया है अध्यक्ष। तो ये है पॉइंट्स, आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं या फिर बार-बार डिस्कस करने के लिए बार-बार वीडियो इसको घुमा के देखिए और याद कीजिए। और इसमें आपका स्पोर्ट्स का ऑलमोस्ट सारा जो बिहार से संबंधित है वो कवर हो जाएगा। बाकी तो हम लोग करेंगे ही फुल करंट अफेयर्स में फुल सेशन। <clears throat> इसके बाद आता है बिहार में पुरस्कार और सम्मान।
बस एक नज़र देखते चलते हैं और उसके बाद हमारा चर्चित व्यक्ति और चर्चित स्थान और उसके अलावा चर्चित व्यक्ति से बहुत कुछ नहीं रहता है, लेकिन एक बार हम लोग रीडिंग जरूर डालेंगे ताकि कुछ छूट नहीं जाए। बिहार के डॉक्टर रुक्मणी बनर्जी को शिक्षा विकास के लिए प्रतिष्ठित मियाद पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया। डॉक्टर रुक्मणी बनर्जी को शिक्षा विकास के लिए दिया गया, ध्यान रखेंगे ये मेडिसिन के लिए नहीं दिया गया, इनको शिक्षा विकास के याद ऐदान, ऐदान इसको लिखा हुआ है हिंदी में, ऐदान पुरस्कार 2021 सम्मानित किया गया। सुपर थर्टी के संस्था संस्थापक गणितज्ञ आनंद कुमार को साराभाई अध्यापक वैज्ञानिक राष्ट्रीय मानद पुरस्कार, <clears throat> अध्यापक राष्ट्रीय मानद वैज्ञानिक मानद पुरस्कार आनंद कुमार को दिया गया। बहुत ही फेमस टीचर है, लगभग हम सब जानते हैं उनको। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है भाई? 8 फरवरी मार्च को मनाया जाता है। के अवसर पर बिहार की शिक्षिका डॉक्टर नम्रता आनंद को राष्ट्रीय नारी रत्न अवार्ड, राष्ट्रीय नारी रत्न अवार्ड से सम्मानित किया गया। किस दिवस पर? महिला दिवस 2021 के बात है, 2022 का ये नहीं है। अच्छा, शिक्षा जगत में सबसे प्रतिष्ठित अवार्ड क्या है? शिक्षा जगत में सबसे ग्लोबल टीचर्स अवार्ड के लिए भागलपुर के सत्यम मिश्रा चयनित किए गए हैं। ग्लोबल टीचर्स अवार्ड के लिए सत्यम मिश्रा चयनित किए गए। पटना के गांधी मैदान में पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर प्रदर्शित झांकियों में जल जीवन हरियाली को प्रथम पुरस्कार मिला था। ये सवाल, इस तरह का सवाल खूब पूछता है बीपीएससी, इसलिए ध्यान रखेंगे कि इस तरह का सवाल नहीं छूटना चाहिए। एक्चुअली कोई सवाल नहीं छूटना चाहिए, और मेरा ये मानना है कि आप कंटिन्यूटी मेंटेन करेंगे तो कोई भी सवाल <clears throat> नहीं छूटेगा। हाल ही में बिहार के डॉक्टर विवेक मणि त्रिपाठी को चीन में अंतर्राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार से सम्मानित किया गया। बिहार के मिर्जा रिजवान अमेरिका के जॉर्ज वाशिंगटन सम्मान पाने वाले प्रथम भारतीय बने। मिर्जा रिजवान अमेरिका का जॉर्ज वाशिंगटन सम्मान पाने वाले प्रथम मिर्जा रिजवान बने। बिहार में वंदना कुमारी को पंडित दीनदयाल उपाध्याय अंत्योदय कृषि पुरस्कार 2020 के राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया वंदना कुमारी को। बिहार में निखिल अग्रवाल को अमेरिका में एमडी रेसिडेंस अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया। हाल में खुर्शीद आलम को social worker of the year award दिया गया। आनंद कुमार को स्वामी ब्रह्मानंद पुरस्कार, आनंद कुमार को स्वामी ब्रह्मानंद पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया। हाल ही में जितेंद्र नारायण झा को मरणोपरांत साहित्य अकादमी अनुवाद पुरस्कार 2020 दिया गया। जितेंद्र नारायण झा को साहित्य अकादमी अनुवाद पुरस्कार 2020 के लिए चुना गया। हाल ही में रविंद्र कुमार को वर्ष 2021 का award of Award for excellence in book production प्रदान किया गया रविंद्र कुमार को। बिहार के बाघ संरक्षक मोहम्मद आरिफ को टाइगर गार्ड्स अवार्ड से सम्मानित किया गया। मोहम्मद आरिफ को टाइगर गार्ड्स अवार्ड से सम्मानित किया गया। हाल ही में बिहार में राजीव रंजन प्रसाद को मौलाना अब्दुल कलाम अवार्ड से सम्मानित, राजीव रंजन प्रसाद को दिया गया मौलाना अब्दुल कलाम अवार्ड। बिहार में हरिदास शर्मा कैमूर के हैं तथा <clears throat> एवं चंदना दत्त मधुबनी के हैं, जो राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार के लिए चुना गया है। तो ये याद रखेंगे, यही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद देखिए स्पोर्ट्स में पुरस्कार में ये सब में क्या होता है ना कि अगर नेशनल इंटरनेशनल लेवल का पुरस्कार नहीं है तो जनरली नहीं पूछता है, और नेशनल इंटरनेशनल लेवल का पुरस्कार है और बहुत इंपॉर्टेंट है तो पूछता है। और जब bpsc की बात करें तो जब वो बिहार के संदर्भ में अगर कोई आता है, सपोज करो बिहार के किसी को मिलता है, जैसे ये हरिदास शर्मा कैमूर के और चंदना दत्त मधुबनी के जो उसको राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार के लिए चुना गया है, तो ये इंपॉर्टेंट बहुत ज़्यादा हो जाता है। विद इन स्टेट वाला जो है तो बहुत हाई लेवल का अवार्ड नहीं है, तो <clears throat> उतना इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि सारा सवाल तो पूछा नहीं जा सकता है। तो उसमें से द बेस्ट वन, जैसे यहाँ पे आप अगर हमारे पास 50 या 20 मान लीजिए अवार्ड का लिस्ट है, तो उसमें से हमें बेस्ट वन खोजना है क्योंकि उसमें से एक ही सवाल आना है या दो सवाल आना है। तो इसलिए हम लोग उन सब चीज़ों पे फोकस रखेंगे और देख के चलेंगे सबको। हाल ही में बिहार सरकार के राजभाषा विभाग नोएडा में कार्यरत अनंत विजय को doctor, doctor father Camille book Bullock पुरस्कार दिया है। हाल ही में बिहार के दो कैडेट ममता कुमारी और विशाल राज को वर्ष 2019-20 के लिए राष्ट्रीय सेवा योजना पुरस्कार के लिए चुना गया है। 2021 में पहली सतराची सम्मान के लिए प्रेम कुमार मणि को चुना गया है। दिल्ली, बिहार के दिलीप कुमार का उनके काव्य संग्रह अप डाउन में फांसी फंसी जिंदगी, अप डाउन में फंसी जिंदगी, ये इनका काव्य संग्रह है के लिए मैथिली शरण गुप्त पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है। अशोक कुमार प्रजापति का चयन प्रेमचंद पुरस्कार के लिए किया गया है और ये अशोक कुमार प्रजापति चयन अवार्ड हो गया। और औरंगाबाद के कुटुंबा प्रखंड को दूसरी बार पंडित दीनदयाल उपाध्याय पंचायत सशक्तिकरण पुरस्कार से सम्मानित किया गया औरंगाबाद के, औरंगाबाद के कुटुंबा प्रखंड। तो ये ध्यान रखेंगे कि ये सब सवाल भी आ सकता है। जिस पे हम ज़्यादा थ्रस्ट दे रहे हैं, ज़्यादा फोकस दे रहे हैं, उसको ज़्यादा ध्यान रखना है, जिस पे कम दे रहे हैं उसको कम ध्यान रखना है। पर्पस यही है कि हमें जानकारी मिल जाए कि किस सवाल के आने की संभावना तो सबकी है, लेकिन किस सवाल के आने की संभावना थोड़ी ज़्यादा है कंपेरेटिवली। बिहार में रोहतास जिले के, के जिला कृषि विज्ञान केंद्र को इको एग्रीकल्चर अवार्ड दिया गया। इको एग्रीकल्चर अवार्ड किसको दिया गया? तो बिहार जिला के रोहतास जिला के जिला कृषि केंद्र को दिया गया। हाल ही में बिहार के मधेपुरा जिले में के कैप्टन आशुतोष कुमार को मरणोपरांत शौर्य चक्र, शौर्य चक्र दिया गया। किसको? कैप्टन आशुतोष कुमार को मरणोपरांत दिया गया। डॉक्टर मुजफ्फरपुर के डॉक्टर अनामिका को रचना, अनाम, अनामिका को रचना टोकरी में दिवगंत थेरी गाथा के लिए हिंदी भाषा का साहित्य अकादमी पुरस्कार 2020 दिया गया, डॉक्टर अनामिका को दिया गया, तो ये याद रखेंगे। मधुबनी में कमलाकांत झा को उनकी रचना गाछ रूसल आछी के लिए मैथिली भाषा का साहित्य अकादमी पुरस्कार गाछ कमलाकांत झा को गाछ रूसल रूसल आछी, ठीक है। और ये टोकरी में देवगंत, ये हिंदी वाला है, हिंदी भाषा के लिए, और कमलाकांत झा को अकादमी साहित्य अकादमी ये मिल गया। उसके बाद बिहार में गया के हुसैन उल हक को उनकी रचना अमावस में ख्वाब के लिए उर्दू भाषा के लिए साहित्य अकादमी अमावस में ख्वाब उर्दू भाषा के लिए दिया गया 2020 के लिए। बिहार के अभिनेता मनोज बाजपेयी को सिक्सटी सेवेंथ राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में फिल्म भोसले के लिए बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, किसी भी पॉइंट ऑफ एग्जाम के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद होना ही चाहिए। हाल ही में बिहार के महिला शक्ति शिक्षिका डॉक्टर नम्रता आनंद को राष्ट्रीय नारी रत्न अवार्ड से सम्मानित किया गया। साहित्य अकादमी पुरस्कार 2020 का बाल साहित्य पुरस्कार मैथिली भाषा के साहित्यकार सियाराम झा सरल को मधुबनी सोनहुला इजोत बाला खिड़की के लिए दिया गया। बिहार के सोनू कुमार झा को उनकी मैथिली कथा संग्रह गस्सा के लिए साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार दिया गया। तो ये सब इंपॉर्टेंट है, ये सब चीज़ ध्यान रखने की चीज़ है आपको। हाल ही में आनंद किशोर को आउटस्टैंडिंग लीडरशिप अवार्ड मिला। दादा साहब इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल 2021 में सुशांत सिंह राजपूत को मरणोपरांत क्रिटिक्स बेस्ट एक्टर अवार्ड से सम्मानित किया गया। हाल ही में पटना के साहित्यकार किरण सिंह को लखनऊ में सुभद्रा कुमारी चौहान बाल साहित्य अवार्ड दिया गया। बिहार में कीर्ता कीर्तिका आनंद ने स्किन ब्यूटी में मिस इंडिया का खिताब जीता। बिहार के सतीश कुमार को आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत युवा उद्यमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। हाल ही में बिहार के रंजू कुमारी को वर्ष 2020 तक राष्ट्रीय फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड दिया गया है। 2020 का राष्ट्रीय फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड दिया गया है रंजू कुमारी को 2000। बिहार के शिवपाल मिश्र को समाज सेवा के लिए भारत गौरव सम्मान के तहत लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया। लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया। गलवान में चीनी सेना के खिलाफ नेतृत्व के लिए बिहार के बी संतोष बाबू कर्नल को मरणोपरांत महावीर चक्र से सम्मानित किया गया। और इसके अलावा इसमें और क्या है, आ, बिहार के प्रीति प्रियदर्शनी को बिल एंड मिलिंडा फाउंडेशन द्वारा William H Fogo Fogo award health award दिया गया। उसके बाद डॉक्टर राघवाचार्य जी महाराज को पाटलिपुत्र गौरव सम्मान दिया गया। मधुबनी बिहार के मधुबनी जी के निवासी वीरेंद्र नारायण झा को जयपुर में सर्वश्रेष्ठ अंतर्राष्ट्रीय व्यंग्यकार का पुरस्कार मिला। दिल्ली के विज्ञान भवन में आयोजित डिजिटल इंडिया अवार्ड 2020 में बिहार ने महामारी श्रेणी में डिजिटल इंडिया पुरस्कार जीता।
तो ये हमारा अवार्ड वाला सेक्शन जो बिहार से संबंधित है और बिहार के लिए इम्पोर्टेंट है वो कवर होता है। बाकी तो अवार्ड हम लोग पूरा जो करंट अफेयर देखेंगे उसमें तो देखेंगे ही। तो ये जो जहाँ पे हमने थ्रस्ट ज़्यादा दिया है वो ध्यान देखेंगे, लेकिन इसको पढ़ जरूर लेंगे, ठीक है, इसको मिस नहीं करेंगे, इसको पढ़ना जरूर है, क्योंकि इसको पढ़े रहेंगे तो आपको आसानी होगी, आपको कोरिलेट करने में भी आसानी होगी, आपको क्वेश्चन हो सकता है क्रॉस क्वेश्चनिंग अगर हो जाए, थ्री लाइनर टाइप का क्वेश्चन अगर दे दे तो उसमें आसानी होगी। तो ये सॉल्व करना। अब बिहार के कुछ चर्चित व्यक्ति हैं, तो बिहार के चर्चित व्यक्ति में आ, इस तरह का सवाल जनरली बिहार में नहीं पूछता है, लेकिन देख लेते हैं कि उसमें जो इम्पोर्टेंट है उसको हम लोग पॉइंट आउट कर लेंगे। वैसे सबका नाम एक बार देख लेंगे क्या है कौन है। तो ये चर्चित व्यक्ति में जो इम्पोर्टेंट होगा हम लोग देखते चलेंगे और फटाफट करते। बिहार के कटिहार में कदवा प्रखंड के शुभम कुमार यूपीएससी में टॉप किए थे, ध्यान रखेंगे नाम, पूछेगा नहीं इस तरह का सवाल। उसके बाद ललन सिंह को जनता दल यूनाइटेड का राष्ट्रीय अध्यक्ष मनोनीत किया गया, ये सब पूछता नहीं है सवाल इस तरह का। हाल ही में आयोजित मिस इंडिया प्रतियोगिता में बिहार के किशनगंज की बबीता मिश्र विजेता घोषित की मिस इंडिया प्रतियोगिता, याद रखिएगा बबीता मिश्रा। हार्वर्ड विश्वविद्यालय के Harvard graduate school of education में बिहार निवासी शरद कुमार को छात्र संघ का अगला अध्यक्ष चुना गया है। सब लेफ्टिनेंट शिवांगी सिंह बिहार के भारतीय नौसेना की पहली महिला पायलट बन गई। शिवांगी सिंह याद रखेंगे, सब लेफ्टिनेंट पहली महिला, ये इंपॉर्टेंट है। बबीता मिश्रा इंपॉर्टेंट है। हार्वर्ड बिजनेस शरद सागर इंपॉर्टेंट है। हाल ही में बिहार के राज्यपाल फागू चौहान द्वारा सेवानिवृत्त लॉन्स लांस नायक चंद्रकेत प्रसाद को युद्ध सेवा मेडल से सम्मानित किया गया। बिहार के बॉलीवुड अभिनेता पंकज त्रिपाठी को राज्य सरकार द्वारा बिहार खादी का ब्रांड एम्बेसडर चुना गया, याद रखेंगे। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश एस ए बोबड़े द्वारा पटना हाईकोर्ट के नव निर्मित शताब्दी भवन का उद्घाटन, एस एस बोबड़े उस समय थे, अभी एन रमना है, तो याद रखेंगे सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश उस समय थे जब ये बुक लिखा गया था, प्रिंट हुई थी तब, और शताब्दी भवन का उद्घाटन उन्होंने किया था। हाल ही में बिहार भाजपा के महासचिव पद पर भीखू भाई दलसनिया का चयन हुआ। हाल ही में मास्क मैन के नाम से प्रसिद्ध बिहार के कटिहार जिले के तत्समयक मन्नू का नाम लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड में शामिल किया गया। न्यायमूर्ति विनोद कुमार सिन्हा को बिहार मानवाधिकार आयोग द्वारा नया अध्यक्ष चुना गया। Chandragupta institute for management Patna के सीईओ राजीव रंजन को भारत के शीर्ष दस सर्वश्रेष्ठ मुख्य कार्यकारी अधिकारी की सूची में स्थान, शीर्ष दस सर्वश्रेष्ठ मुख्य कार्यकारी अधिकारी, आप समझ रहे हैं, शीर्ष दस राजीव रंजन को शामिल किया गया। हाल में ध्रुपद फाउंडेशन डुमराव द्वारा बिहार की महिला सर्व को पंडित नारंग प्रकाश सम्मान से सम्मानित किया गया। बिहार के दरभंगा जिले में रहने वाली आईपीएस अधिकारी रीना सिंह डीजे रैंक संभालने वाली राजस्थान की पहली DG rank director general, DGP बोलते हैं ना, director general of police rank संभालने वाली राजस्थान की पहली महिला अधिकारी बनी। हाल ही में बिहार तकनीकी सेवा आयोग के अध्यक्ष टेक्निकल सर्विसेज जो कमीशन है, अध्यक्ष के तौर पर इनको चुना गया। बाला मुर्गन डी को चुना गया। हाल ही में बिहार के मोकामा के इक्कीस वर्षीय अनामिका शर्मा को भारत की सबसे कम उम्र का स्काई ड्राइवर बनने का गौरव हासिल हुआ। बिहार के नालंदा जिले की और अपर्णा को उत्तराखंड में केदारनाथ कंठ पर्वत शिखर पर राष्ट्रीय ध्वज फहराकर राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया। तो ये इंपॉर्टेंट जो है, इसमें कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट रहेगी, कुछ चीज़ें बस जानकारी के लिए एक बार पढ़ लीजिए। बिहार के तेईस वर्षीय रचित राज अपने, जिनकी नियुक्ति कैमूर एसपी की गोपनीय शाखा में की गई है, देश के पहले ट्रांसजेंडर कांस्टेबल सिपाही बन गए हैं। हाल ही में उदयकांत मिश्र को बिहार राज्य आपदा प्रबंधन का नया उपाध्यक्ष बनाया है। राज्य सरकार ने उन्नीस सौ सतासी बैच के आईएएस अधिकारी अधिकारी आर के महाजन को बिहार लोक सेवा आयोग, आयोग का नियुक्त किया गया। bpsc का भाई तैयारी कर रहे हैं तो आप लोगों को तो पता होगा आर के महाजन साहब जो हैं अभी वो, उसके पहले शिशिर सिन्हा थे। तो बिहार के दरभंगा जिले की भावना कंठ गणतंत्र दिवस परेड में शामिल होने वाली भारतीय महिला, पहली भारतीय महिला फाइटर पायलट बन गई है। भावना कंठ याद रखिएगा, शिवांगी सिंह याद रखिएगा, ये सारा नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, भारतीय नौसेना में है और ये फाइटर पायलट चलाने वाली भावना कंठ है। और हाल ही में वरिष्ठ अधिकारी त्रिपुरारी शरण को बिहार का नया मुख्य सचिव, तो त्रिपुरारी शरण को नया मुख्य सचिव नियुक्त किया गया था। और हाल ही में Naveen Verma Bihar real estate regulatory authority RERA के नए अध्यक्ष चुने गए। हाल ही में मालिनी अवस्थी को वर्ष 2020 का कला के क्षेत्र में रंग शांति सम्मान से सम्मानित किया गया। पूर्णिया के डीएम राहुल कुमार द्वारा किताब दान अभियान चलाया गया। कहाँ के डीएम? पूर्णिया के डीएम राहुल कुमार के द्वारा। बिहार सरकार के सामाजिक कल्याण विभाग ने साइकिल गर्ल आयोजित साइकिल गर्ल ज्योति कुमारी को नशा मुक्ति अभियान का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया। साइकिल गर्ल ज्योति कुमारी को <clears throat> बिहार के पश्चिम चंपारण लोकसभा क्षेत्र में से सांसद संजय जायसवाल को फेम इंडिया मैगजीन द्वारा सर्वश्रेष्ठ योगदान योग्य सांसद चुना गया। राज्य बिहार राज्य के राज, राजधानी को स्वच्छ और सुंदर बनाने के लिए अभिनेता संजय मिश्रा को पटना नगर निगम का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया। संजय मिश्रा को बिहार के पटना के प्रसिद्ध हड्डी रोग विशेषज्ञ डॉक्टर रविंद्र नारायण सिंह को विश्व हिंदू परिषद के नए अध्यक्ष चुने गए। लिपि सिंह एसपी बिहार का नाम फेम इंडिया की सर्वश्रेष्ठ एसपी की सूची में शामिल किया गया है।
बिहार तलवारबाजी संघ के अध्यक्ष के रूप में राजीव रतन सिंह को नियुक्त किया गया है। दीपक कुमार को बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का प्रधान सचिव बनाया गया है। हाल ही में राम अवतार शर्मा का बिहार, तो ये सारा कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है तो इसको छोड़ दीजिए। बिहार के मीमू सोरेन 2022 में अमेरिका के होने वाले वर्ल्ड चैंपियन में भारत का नेतृत्व करेंगे। क्या है ये? बिहार की मीमू, मीनू सोरेन 2022 में अमेरिका में होने वाले वर्ल्ड चैंपियनशिप का भारत का वर्ल्ड चैंपियनशिप में भारत का नेतृत्व करेंगी। उसके बाद चर्चित स्थान भाई कौन कौन सा था ये देख लेते हैं। हालांकि ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट नहीं है, लेकिन हम फिर से बोल रहे हैं कि कोई भी चीज़ छोड़ के नहीं जाएंगे। तो जो इम्पोर्टेंट नहीं है हम बेशक इसमें पढ़ लिए, लेकिन इसमें हमने सारा चीज़ों को जो बिहार का चर्चित व्यक्ति है सब चीज़ों को हमने नहीं बोला कि इंपॉर्टेंट है, दो चार चीज़ों को ही बोला। अब वीडियो घुमा के देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कौन कौन सा जो दो चार चीज़ है आपको पता चल जाएगा। पूर्णिया सभी, पूर्णिया सभी पंचायत के पुस्तकालय वाला देश का पहला जिला बना। सभी पंचायतों में पुस्तकालय है, लाइब्रेरी सब पुस्तका पंचायत में है। ये पहला देश का जिला बन गया। तो ऐसा कौन सा जिला है, तो ये इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। हाल ही में नीति आयोग द्वारा जारी रैंकिंग में बिहार में के शेखपुरा जिला को गुड रैंकिंग के साथ देश में सातवां स्थान मिला है। शेखपुरा जिला है जो देश में सातवां स्थान लिया है, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। और पटना के गर्दनीबाग क्षेत्र में बापू टावर विकसित किया गया, इंपॉर्टेंट नहीं है। हाल ही के ऐसा नहीं बोलेंगे कि इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन मतलब ऐसा नहीं कि एग्जाम में पूछेगा, क्योंकि बहुत सारा सवाल ऑलरेडी रहता है तो सेट करने के लिए, लेकिन पता होना चाहिए गर्दनीबाग में बापू टावर बना है। हाल में बिहार कृषि विश्वविद्यालय द्वारा पराली प्रबंधन में रोहतास मॉडल को पूरे राज्य में लागू करने का निर्णय लिया गया। कौन सा मॉडल को? तो रोहतास मॉडल को पराली प्रबंधन। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इशू है, नेशनल इशू है, इंटरनेशनल इशू है। ऐसे बोल दीजिए पराली की वजह से नेशनल कैपिटल रीजन जो है, एनसीआर जो है, उस वहाँ पे पूरा एयर पोल्यूशन फैल जाता है। दिल्ली पूरा एयर पोल्यूशन से परेशान रहता है सर्दी के दिनों में। तो ये एक इम्पोर्टेंट पार्ट है पराली प्रबंधन जो है, तो इसलिए ये इम्पोर्टेंट हो जाता है ये टॉपिक। चलिए, बिहार के बेगूसराय जिले में पहली बार embryo transfer in vitro fertilization तकनीक से गाय ने टेस्ट ट्यूब बछिया को जन्म दिया। गाय ने टेस्ट ट्यूब बछिया को जन्म दिया। कौन सा टेक्नोलॉजी हुआ? Embryo transfer in vitro fertilization तकनीक। Embryo transfer in vitro fertilization, in vitro का मतलब होता है जो लैब में फर्टिलाइजेशन कर दिया जाता है। इन विवो मतलब कि फर्टिलाइजेशन जहाँ पे होना है, जैसे उम्म में जहाँ फर्टिलाइजेशन होता है, उम्म में नहीं होता है, फेलोपियन ट्यूब में जहाँ पे फर्टिलाइजेशन होना है वहाँ पे होता है। और एम्ब्रियो का ट्रांसफ़र होता है। और vitro, in vitro fertilization, in vitro मतलब लैब में उसको फर्टिलाइजेशन किया जाता है। बिहार की पहली फिश फीड मिल पटना जिले के फतुहा के यह प्रतिदिन 20 टन मछली दाना का उत्पादन कर रहा है। बिहार के मोकामा के बिहार रोड रिसर्च इंस्टीट्यूट स्थापित किया जाएगा। हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा दिए गए निर्णय के अनुसार देश के चावल का पहला साई, साइलो गोदाम बक्सर कैमूर जिले में बनाया जाएगा। चावल का पहला साइलो गोदाम जो है <coughs> बक्सर कैमूर जिले में बनाया जाएगा, तो ये याद रखिएगा। बांका जिले में कैदियों के लिए डिजिटल साक्षरता अभियान शुरू की गई है, बांका जिले में ऐसा किया गया। और हाल ही में पूर्वी बिहार के बांका के पर्यटन स्थल मंदार पर्वत, मंदार पर्वत याद रखेंगे, बांका के पर्यटन स्थल में आता है। और बिहार के दूसरे रोपवे का उद्घाटन किया गया है। जहानाबाद 100% डिजिटल बैंकिंग वाला बिहार का पहला जिला बना। 100% डिजिटल बैंकिंग वाला बिहार का पहला जिला बना जहानाबाद। बिहार के सुपौल जिले में बिहार का तीसरा बायो डाइवर्सिटी पार्क बनाया जाएगा। यह पार्क नमामि गंगे परियोजना के तहत विकसित किया जाएगा। हाल ही में बिहार सरकार ने राजधानी पटना के, के गुरु गोविंद सिंह अस्पताल में डिस्ट्रिक्ट अर्ली इंटरवेंशन सेंटर बनाने का निर्णय लिया है। उसके बाद बिहार औद्योगिक क्षेत्र विकास प्राधिकरण बियाडा का पहला मेगा फूड पार्क मुजफ्फरपुर जिले में स्थापित होगा। बियाडा का पहला मेगा फूड पार्क मुजफ्फरपुर जिले में स्थापित होगा। 18 वर्ष से अधिक आयु के 100% लोगों को कोविड नाइन्टीन टीका लगाने में बिहार का पहला प्रखंड बनकटवा पूर्वी चंपारण बन गया है। और बिहार के उद्योग मंत्री सैयद शहनवाज हुसैन ने गया जिले में राज्य का सबसे बड़ा इंडस्ट्रियल पार्क बनाने की घोषणा की है। इंडस्ट्रियल पार्क सबसे बड़ा कहाँ बनेगा? गया जिला में। और फूड पार्क कहाँ बनेगा? मुजफ्फरपुर जिला में। <coughs> सॉरी, तो ये है। और उसके बाद बिहार इथेनॉल संवर्धन नीति बनाने वाला देश का पहला राज्य बन गया है, मतलब नीति बना दिया है, इथेनॉल पॉलिसी बिहार में है और ये देश का पहला राज्य। बिहार की पहली इथेनॉल यूनिट गोपालगंज जिले के सिधवलिया में, जबकि सबसे बड़ा इथेनॉल प्लांट पूर्णिया में स्थापित है। सबसे पहली यूनिट कहाँ लगी? गोपालगंज जिले के सिधवलिया में है। और सबसे बड़ा इथेनॉल का प्लांट जो है पूर्णिया में लगा। ये इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। विदेशी घुसपैठियों के लिए राज्य का पहला डिटेंशन सेंटर हाजीपुर में खोला गया है। विदेशी घुसपैठी कोई नहीं आए, इसके लिए डिटेंशन सेंटर खोला गया है और राज्य के हाजीपुर में खोला गया। गन्ने में से गुड़ उत्पादन के उद्योग का दर्जा देने वाला पहला राज्य बिहार है। गन्ने से गुड़ बनाने का जो तरीका है उसको उद्योग का दर्जा दिया है, ये पहला राज्य है देश में बिहार। महिला कमांडो की टीम तैयार करने वाला बिहार देश का पहला राज्य है। महिला कमांडो का टीम भी बिहार में पहली बार, मतलब देश में पहली बार बिहार में हुआ। बिहार में पटना के पोस्टल कोविड नाइन्टीन सेंटर का शुभारंभ किया गया। बिहार सरकार ने पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए पूर्वी चंपारण जिला से स्थित कमेरिया बौद्ध स्तूप को विकसित करने का निर्णय लिया। बिहार के मधुबनी में खुदाई के दौरान पुरातात्विक वस्तु मिली है। हाल ही में जारी आंकड़ों के अनुसार मशरूम उत्पादन में बिहार को देश में तीसरा स्थान मिला है। भाई मशरूम उत्पादन में बिहार देश में तीसरा स्थान पा गया।
सॉरी, तो ये भी इंपॉर्टेंट है, याद रखने वाली चीज़ है, ठीक है। उसके बाद 26 मई 2021 को बोध गया के भगवान बुद्ध की दो सौ छप्पनवीं जयंती मनाई गई। दो सौ छप्पनवीं जयंती ध्यान रखेंगे तो छब्बीस जनवरी, छब्बीस मई दो हज़ार इक्कीस को मनाई गई। बिहार के पटना जिले में स्थित कुकरी गांव को रूरल डेवलपमेंट काउंसिल द्वारा देश का पहला न्यूट्रिशनल गांव घोषित किया गया। हाल ही में बिहार सरकार ने लखीसराय एवं भागलपुर में सौर ऊर्जा प्लांट लगाने की घोषणा की है। बिहार के पहले पोर्टेबल आंगनवाड़ी केंद्र का उद्घाटन मुजफ्फरपुर के कुढ़नी प्रखंड के फकुली में किया गया। पोर्टेबल पोर्टेबल आंगनबाड़ी, समझ रहे हैं। राज्य का मोतिहारी राज्य का मोतिहारी नगर निगम 18 प्लस वर्ष के लोगों का सभी हंड्रेड परसेंट टीकाकरण हो चुका है। बिहार का पटना नगर निगम को ओडीएफ प्लस का दर्जा दिया गया है। ओडीएफ प्लस क्या होता है, ओडीएफ क्या होता है, ओपन डिफेसिकेशन फ्री, ये एक लेवल होता है। उसके बाद इसमें प्लस आता है, फिर प्लस प्लस आता है। तो ये कभी हम चर्चा करेंगे तो बता देंगे। एक तो ओपन में शौच नहीं करना है, एक वो बात हो गया। दूसरी बात, शौच करने का व्यवस्था करना होता है, उसका इंफ्रास्ट्रक्चर करना, उसको मेंटेन करना है। तीसरा एक लेवल आता है जो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट करने का, तो उसका एक सिस्टम बनना होना चाहिए था। क्योंकि शौच ओपन में अगर नहीं लोग करेगा, जाहिर सी बात है, तो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट एक बड़ा इशू बन जाएगा। तो उसका जो एक लेवल है तो वो एक बढ़ते जाता है, जैसे जैसे प्लस लगते जाएगा सब चीज़ को ध्यान में रखा जाएगा। इसका डिटेलिंग कभी हम लोग करेंगे। भूखंडों की यूनिट नंबर देने वाला बिहार सातवां राज्य बन गया। भूखंडों का यूनिट नंबर। देश में ई भंडारण प्रणाली लागू करने वाला पहला राज्य है। ई भंडारण प्रणाली लागू करने वाला पहला राज्य बिहार है। बिहार पटना के बाद बिहार का दूसरा चिड़ियाघर निर्माण अररिया जिले के रानीगंज वृक्ष वाटिका में किया गया है। अररिया जिले के रानीगंज वृक्ष वाटिका में पटना बिहार के बिहार का दूसरा चिड़ियाघर बना है। बिहार सरकार ने एक जिला एक उत्पाद, हर जिला का एक व्यंजन के तहत मुजफ्फरपुर, पूर्वी चंपारण और सीतामढ़ी में लीची प्रोसेसिंग प्लांट लगाने की घोषणा की है। हाल ही में अरवल जिले के कुर्था पुलिस स्टेशन को वर्ष 2000 तो लीची प्रोसेसिंग सेंटर कहाँ लगेगा? मुजफ्फरपुर, पूर्वी चंपारण और सीतामढ़ी। सिर्फ मुजफ्फरपुर मार के मत आइएगा, अगर ये तीनों ऑप्शन रहे ना तो नन मार दीजिएगा, उपयुक्त जो पांचवा वाला ऑप्शन होता है वो मार के आइएगा, नहीं तो गलत हो जाएगा। ये तीनों जगह का बात है इसमें। और देश का पहला गंगे डॉल्फिन रिसर्च केंद्र पटना में बनाया गया है। गंगे गंगे डॉल्फिन रिसर्च देश का पहला <clears throat> सेंटर पटना में बनाया गया है। और हाल ही में केंद्र सरकार ने उत्तर भारत में पहला पहली बायोडीजल रिफाइनरी को बिहार की राजधानी पटना में लगाने की प्रस्ताव मंजूर किया। बायोडीजल रिफाइनरी जो है पटना में लगेगी। हाल ही में बिहार सरकार ने बिहार से आए हुए हुनरमंद लोगों को, बाहर से आए हुए हुनरमंद लोगों को बिहार में ही रोजगार देने के उद्देश्य से पूरे बिहार में पश्चिमी चंपारण के चनपटिया मॉडल लागू करने की घोषणा की है। देश का दूसरा और पूर्वोत्तर भारत का पहला ग्लास ब्रिज, देश का दूसरा और पूर्वोत्तर भारत का पहला ग्लास ब्रिज बिहार के पर्यटन स्थल राजगीर के नेचर सफारी में बनाया गया है ग्लास ब्रिज। हाल ही में सुपौल जिले में कोसी नदी पर 130 मेगावाट की डागमारा पनबिजली परियोजना के लिए राज्य सरकार ने मंजूरी दी है। किस पे भाई? सुपौल के कोसी नदी पर 130 मेगावाट का डागमारा पनबिजली, याद रखेंगे ये इंपॉर्टेंट है। हाल ही में 15 मार्च 2021 को केंद्र सरकार ने के महत्वाकांक्षी कार्यक्रम ग्राम उजाला योजना के तहत बिहार के भोजपुर जिले से की गई है। ठीक है, भोजपुर जिले से ग्राम उजाला का जो शुरुआत किया गया वो गौतम बुद्ध के की विश्व में सबसे बड़ी मूर्ति बोधगया में स्थापित की गई है। हाल ही में बिहार सरकार ने राज्य की ऊर्जा जरूरतों को पूरा करने के उद्देश्य से बिजली खरीद हेतु छत्तीसगढ़ सरकार से समझौता किया है। कहाँ से खरीदेगा? छत्तीसगढ़ सरकार से। राज्य सरकार द्वारा जारी रैंकिंग में जल जीवन हरियाली अभियान के तहत पूरे प्रदेश में बक्सर जिला प्रथम है। जल जीवन हरियाली में कौन स्थान, कौन सबसे पहले पे है? बक्सर इंपॉर्टेंट है बहुत। जनवरी 21 में मंदार महोत्सव का आयोजन बांका जिला में किया गया। बिहार का पहला पक्षी उत्सव कलरव का आयोजन 15 जनवरी 2021 को जमुई जिला में नागी नकटी पक्षी संचेतना केंद्र में किया गया। तो ये है <clears throat> बुक जो लास्ट टॉपिक था इसमें बिहार का चर्चित स्थान जो हमने वादा किया था। हमने कहा था कि आज ही हम ये वीडियो लेके आएंगे, तो आज हम इसको रिलीज कर रहे हैं और आज आपका दो हो गया। ये सुबह में आपने ये इसका सुबह वाला पूरा पार्ट आगे वाला देखा और अभी आपको शाम में आपको ये पूरा वीडियो मिल जाएगा। इसके बाद इसमें सात सौ साढ़े सात सौ क्वेश्चन है बिहार वस्तुनिष्ठ करंट अफेयर्स जो है, इसमें जो छूटा वूटा होगा वो भी कवर हो जाएगा। तो एक तरह से आपका बुक पूरा पढ़ लिए। उसके बाद इस क्वेश्चन को हम लोग जब बनाएंगे 738 क्वेश्चन है लगभग, कितना है तो सात सौ सात सौ अड़तीस क्वेश्चन है, तो उस पूरे टॉपिक का हमारा रिवीजन हो जाएगा। ठीक है, तो हमें पता चलेगा कि हमें कितना याद करने की जरूरत है, कितना समझने की जरूरत है, कहाँ कहाँ पे हम लैकिंग कर रहे हैं, उसको फिर से आप वीडियो घुमा के देख सकते हैं, तो ये फायदा होगा। तो चलिए आज ये बुक हम लोग खत्म किए, ठीक है, और bihar current affairs का पूरा खत्म हो गया। दो ही हम लोग क्लास में खत्म कर लिए, थोड़ा वीडियो लंबा हुआ लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, डिटेल में पढ़िए, थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम दीजिए, कंसिस्टेंसी मेंटेन कीजिए, थोड़ा सा डिटेल में पढ़िए और, और आपका एग्ज़ाम बहुत अच्छा हो जाएगा। आपको ना क्या है कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में क्या होता है कि आप अगर रट के जाते हैं तो उसमें क्या होता है कि आपको प्रॉब्लम हो सकती है, आपको कंटेंट नहीं रहेगा। अगर क्वेश्चन में ट्विस्ट कर दिया, अगर सेम टू सेम क्वेश्चन नहीं आया तो नहीं बनेगा। और मोस्ट ऑफ द कारण में यही होता है कि हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बहुत बना के जाते हैं। मैं भी बोलता हूँ कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बहुत प्रैक्टिस करके जाइए, मॉक टेस्ट बहुत दीजिए, बहुत दीजिए, इतना मॉक दे दीजिए, इतना मॉक दे दीजिए कि आपका बहुत बेस स्ट्रांग हो जाए और आपके क्वेश्चन सॉल्व होने की संभावनाएं बढ़ जाए। क्योंकि आप जब बहुत सारा मॉक देते हैं तो बहुत सारा क्वेश्चन आपके दिमाग में घुस जाता है, लेकिन लेकिन उसके पहले बेस आपकी मजबूत होनी चाहिए। आपको थोड़ा डिटेल पढ़ना ही पड़ेगा, तभी आपका मॉक, आपका ऑब्जेक्टिव सॉल्व करने का काम आएगा। तो मेरा ये मानना है कि पहले हम आपका बेस स्ट्रॉन्ग करने की कोशिश करते हैं, उसका डिटेल आपको देने की कोशिश करते हैं ताकि आप कनेक्शन बना पाए, और आप फिर मॉक देंगे तो आपको मज़ा आएगा, फिर मॉक देंगे तो आपको इंप्रूवमेंट दिखेगा। क्वेश्चन किस तरह से पूछा जा सकता है, हम लोग during the course of discussion सारा कुछ देख लेते हैं, क्वेश्चन किस तरह से पूछा जाता है या पूछा जा सकता है। तो क्वेश्चन का कुछ और भी एस्पेक्ट होगा जो आपको समझ में नहीं आएगा जब आप एग्जाम देंगे, अरे मॉक देंगे तो आपको लगेगा अरे अरे ये तो हम लोग ये, ये चीज़ पढ़े थे लेकिन इस चीज़ पे ध्यान ही नहीं दिए थे कि इस तरह से पूछ सकता है। तो दोबारा उस वीडियो को देखेंगे और दोबारा आपको पता चलेगा कि अच्छा यहाँ से इस तरह से भी सोचा जा सकता है। तो इसलिए मैं बोलता हूँ कि थोड़ा सा डिटेलिंग। चलिए इस वीडियो को यहीं पे कंप्लीट करते हैं और मिलते हैं कल इस क्वेश्चन के साथ। साढ़े सात सौ क्वेश्चन उम्मीद तो है कि ख़त्म कर देंगे कल ही इसको, ताकि ताकि आपका तीन क्लास में पूरा करंट अफेयर्स बिहार का, पूरा Current Affairs बिहार का प्लस Bihar Current Affairs का जो साढ़े सात सौ, सात सौ अड़तीस क्वेश्चन है टोटल Speedy से कंप्लीट हो जाए। कोशिश ये रहेगी, अभी देखते हैं कितना कर पाते हैं, कोशिश ये रहेगी कि आप कंप्लीट कर देंगे कल। पढ़िए मन लगा के, प्रैक्टिस कीजिए, बार बार वीडियो देखिए, घुमा घुमा के देखिए, कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट में लिखिए और जरूर लिखिए, क्योंकि आप लोग कमेंट करते नहीं, मुझे पता नहीं चलता है आप लोगों की क्या दिक्कत आ रही है, तो कमेंट जरूर कीजिए। और हाँ, जो लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट होने जा होने वाला है आने वाला अगला चालीस से पैंतालीस दिन, पचास दिन, खासतौर पर जब हम चार पाँच दिन में मेरे ख्याल से आठ दिन में जाओ का चालीस से पैंतालीस दिन, पैंतालीस दिन के आसपास बचा हुआ रहेगा एग्जाम, मोटा मोटी उतना ही बचा हुआ है। तो हम शुरू करने वाले हैं मॉक टेस्ट। तो पर डे अब दो क्लास होने वाला है, दो तीन दिन के अंदर शुरू हो जाएगा। दो क्लास इसलिए होगा कि एक तो आपका जो रेगुलर स्टडी ये चल रहा है, जैसे ये करंट अफेयर्स हो गया, अब इसका करंट अफेयर नहीं चलेगा, अब चलेगा पूरा करंट अफेयर का पैकेज चलेगा, ठीक है। लेकिन उसके पैरेलल, उसके पैरेलल आपको मिलेगा क्वेश्चन, जो डेढ़ सौ क्वेश्चन रहता है ना, वो आपको रियल टाइम में मिलेगा और आप सीट लेके बैठेंगे तो आपको पर डे एक मॉक टेस्ट चलेगा और अगले चालीस पैंतालीस दिन तक लगातार चलते रहेगा। तो आपका असेसमेंट साथ साथ और पढ़ाई साथ साथ दोनों बैलेंस होकर चलेगा। इसीलिए बोल रहा हूँ सब्सक्राइब जरूर कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि वो भी आपके ग्रुप में शामिल हो और आपसे डिस्कशन हो और उनका नॉलेज भी बढ़े, आपका भी नॉलेज बढ़ेगा। डिस्कशन करने से नॉलेज बहुत बढ़ता है। तो चलिए मिलते हैं कल एक नए क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।